Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था कि आज हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा वर्क एनर्जी एंड पावर, कार्य ऊर्जा और शक्ति। तो आज हम क्लास इलेवेंथ physics के सिलेबस में वर्क एनर्जी एंड पावर का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। वर्क एनर्जी एंड पावर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसमें से हमेशा क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में भी पूछा जाता है। तो तीन चीज़ों को हमको इसमें पढ़ना है। सबसे पहले कार्य पढ़ना है, उसके बाद ऊर्जा पढ़ना है और उसके बाद फिर हमको शक्ति पढ़ना है। ओके, तो रेडी हैं आप सब? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग आगे सब? चलिए ठीक। तो कार्य, ऊर्जा और शक्ति का आज हमारा इंट्रोडक्शन क्लास है, मतलब पहला क्लास है इंट्रोडक्शन। और इस क्लास में हम आपको कार्य के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक कार्य पर बेस्ड होगा, ठीक है। उसके बाद हम एनर्जी पर बात करेंगे। physics आपको सरल लगता है, ये बहुत ही अच्छी बात है। देखो, सबसे पहले हम डिस्कस करें कार्य पर। कार्य क्या होता है भाई? कार्य का तो सबके दिमाग में बात क्लियर होता है। कुछ भी करते हैं सब कार्य है। कुछ भी अपन कार्य जो भी कर रहे हैं सब कार्य है। सामान्य बोलचाल में हम अपने डेली लाइफ में क्या कहते हैं, यदि हम कुछ भी कर रहे हैं एनी वन, तो बोलते हैं हम कार्य कर रहे हैं, ठीक है। तो कार्य का बहुत ब्रॉड सेंस है हमारे डेली लाइफ में। कार्य का मतलब होता है कुछ भी करने से, लेकिन physics में कार्य का मतलब कुछ भी करने से नहीं होता, ठीक है। जैसे कोई आदमी कुछ भी कर रहा हो तो आपको बता देगा कि कोई ना कोई कार्य कर रहा है वो, लेकिन physics में ऐसा नहीं होता कि कुछ भी कर रहा हूँ वो कार्य है। कार्य होने का इसमें स्पेशल कंडीशन होता है कि किस स्थिति में हम कार्य कहेंगे, ये हमको समझना है। तो वास्तव में कार्य का जो मैथमेटिकल फॉर्म होता है वो सीधा सीधा, यहाँ पर मैं सबसे पहले उसको इन वर्ड लिख दूं, कार्य बराबर होता है बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन, खाली विस्थापन नहीं, बल की दिशा में विस्थापन। मतलब आपको मालूम है कि हमने प्रीवियस क्लास में बल के बारे में पढ़ा, लॉज ऑफ मोशन में गति के नियम में हमने पढ़ा बल क्या है। तो बल के बारे में हमने क्या पढ़ा? बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु के स्थिति, आकृति में परिवर्तन कर दे। तो जब किसी पिंड पर बल लगाया जाता है तभी उसमें कार्य संभव है, बिना बल के कार्य संभव नहीं है। तो कार्य का परिभाषा में बल आता है सबसे पहले कि किसी भी पिंड पर लगाया गया बल, जैसे हम किसी पिंड पर बल लगाते हैं और उसके बाद बल की दिशा में विस्थापन, बल की दिशा में विस्थापन जितना होता है उसे हम क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। मतलब कार्य होने के लिए पिंड में विस्थापन कंपलसरी है, पिंड में विस्थापन आवश्यक है। मान लो हम यहाँ पर इस तरह से कंडीशन देखें कि सपोज, सपोज ये कोई वाल है, एक दीवार है यहाँ पर खड़ा है और यहाँ पर एक आदमी खड़ा है। यह आदमी क्या कर रहा है, इस वाल को, इस वाल को धक्का दे रहा है। मान लो इस वाल को ढकेल रहा है वो, एक आदमी किसी दीवार को ढकेल रहा है। तो यहाँ पर यह बल तो लगा रहा है, यहाँ पर यह बल लगा रहा है, इस दिशा में यह बल एफ लगा रहा है, दीवार को ढकेल रहा है, लेकिन ये जो दीवार है अपने पोजीशन पर स्थिर है, मतलब अपने पोजीशन में चेंज नहीं कर रहा है, माने उसमें कोई विस्थापन नहीं हो रहा है, तब इसको कार्य नहीं माना जाएगा, तब इसको कार्य नहीं माना जाएगा। मान लो मैं किसी दीवार को ढकेल रहा हूं और आप में से आके पूछे सर क्या कर रहा है, तो मैं बोलूँ मैं क्या कार्य कर रहा हूँ, मैं बोलूँ मैं क्या का कार्य कर रहा हूँ, आप बोलोगे सर क्या कार्य, मैं दीवार को ढकेल रहा हूँ। That is not a work, यह कार्य नहीं है, क्योंकि कार्य के लिए विस्थापन का होना कंपलसरी है। जब तक किसी पिंड पर, देखो सामान्य लाइफ में हम विस्थापन हो या ना हो कुछ भी कर रहे हैं उसको कार्य कर रहे हैं बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। physics में हम कार्य सिर्फ तभी मानते हैं जब बल लगाने से उस पिंड में विस्थापन भी होना चाहिए, विस्थापन का होना अनिवार्य है। अब यहाँ पर हम देखें कि मान लो हमारे पास कोई एक पिंड है, मान लो यहाँ पर इमेजिन करो कि ये कोई पाथ है और यहाँ पर हमने एक पिंड इस प्रकार से रखा है। अब इस पिंड को मान लो हमने इसमें बल लगाया, इस पिंड पर हमने बल लगाया और बल लगाने पर मान लो हम इसमें इस दिशा में बल लगाए, इस दिशा में इसमें बल लगाने पर यह पिंड विस्थापित होकर अपने पोजीशन को चेंज कर लिया। मान लो यहाँ पर चला आया ये, यह पिंड यहाँ चला आया, तो जब यह पिंड विस्थापित हो जाएगा, मान लो यह अपने प्रारंभिक स्थिति से डी दूरी विस्थापित हो जाता है, यहाँ चलाता है। पिंड का ये पहला कंडीशन है और पिंड में एफ बल लगाने से यह इस पोजीशन पर चला आया, सेकंड पोजीशन पर डी विस्थापित हो गया, तब यहाँ पर कार्य होगा। यह कार्य नहीं है और यहाँ पर कार्य हो रहा है, और यहाँ पर जो कार्य होगा, यहाँ पर जो कार्य होगा W, उसको हम कहेंगे F इंटू डी। इस प्रकार से किसी भी पिंड पर किया गया कार्य जो होता है वह बल और बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। ये तो हुआ बल का सामान्य कॉन्सेप्ट, और बल का मात्रक होता है जूल। जूल क्या है? बल का मात्रक है। अब यहां पर देखो कि क्या हमेशा बल लगाएं और बल की दिशा में ही विस्थापन हो, ऐसा तो जरूरी नहीं है कि मान लो हम इस दिशा में बल लगाएं और इस दिशा में बल लगाने से इसी दिशा में विस्थापन हो जाए, ये जरूरी नहीं है। कि यदि बल की दिशा में ही विस्थापन हो रहा हो तब तो निश्चित रूप से कार्य बराबर बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन का गुणा करते हैं। लेकिन कभी-कभी कंडीशन ऐसा होता है कि बल हम किसी और दिशा में लगाते हैं और विस्थापन किसी और दिशा में होता है, तब हमको उस विस्थापन का बल की दिशा में घटक निकालना पड़ता है। उसको हम इस तरह से समझ सकते हैं। देखो कि मान लो आप सपोज इमेजिन करो ये कोई धरातल है, ये कोई पाथ है और यहाँ पर एक पिंड है। आपने जनरली मैं एग्जांपल देता हूँ कि आपने बचपन में, या बचपन क्या अभी भी कह सकते हैं, हम तो अभी भी ऐसा कर लेते हैं कभी-कभी। मान लो इस दिशा में हम बल लगा रहे हैं और पिंड में विस्थापन इस दिशा में हो रहा है। आपने देखा होगा कि कई बार हम क्या करते हैं, या छोटे बच्चों को आपने देखा होगा कोई ईंटे को, गाड़ी को, किसी खिलौने को रस्सी से बांधते हैं, या रस्सी से अटैच किया और सपोज ये कोई खिलौना है, इस रस्सी को हम इस दिशा में खींचते हैं, इधर बल लगाते हैं, लेकिन इधर बल लगाने पर वह पिंड, वह खिलौना इधर नहीं जाता, बल्कि वह खिलौना इधर ही आगे बढ़ता है, इस दिशा में इसमें विस्थापन होता है इधर। तो यहाँ पर देखो बल और विस्थापन का जो डायरेक्शन है वो अलग-अलग है। एचपी प्रजापति, जूल तो सर कार्य का मात्रक है, तो मैं कार्य का मात्रक ही तो बताया, ये कार्य का मात्रक बताया मैंने। प्रजापति जी, मैंने यहाँ पर यह जो जूल है उसको कार्य का मात्रक बताया है, बल का नहीं। बल गुणित विस्थापन का मात्रक जूल। एक्चुअल में जूल न्यूटन मीटर होता है और न्यूटन मीटर को ही हम क्या कहते हैं, जूल कहते हैं। क्लियर बात?
क्लियर हो गया बात की कोई डाउट है? <laughs> मैं वहां बल का मात्रक नहीं बताया, मैं वहां कार्य का ही मात्रक बताया। चलिए ठीक है, तो यहां पर मैं आपको क्या बता रहा था कि बल की दिशा और विस्थापन की दिशा यदि अलग अलग हो, मान लो दोनों के बीच में थीटा कोण हो, माने बल और विस्थापन सेम डायरेक्शन में ना हो। एग्जाम्पल को थोड़ा गौर से समझना। मान लो हमने किसी ईंट में, पत्थर में रस्सी बांध दिया और रस्सी अटैच करने के बाद उसको हम खींच रहे हैं, तो जब हम उसको खींचते हैं तो आपने देखा होगा उसका जो विस्थापन होता है, उसमें जो विस्थापन होता है वह क्षैतिज होता है, जबकि बल हम इधर लगाते हैं और पिंड जाता है इधर इस डायरेक्शन में। तो इस कंडीशन में जब हमको WORK निकालना होता है तो क्या करेंगे, यहां पर हम बल की दिशा में, यहां पर हम बल की दिशा में विस्थापन का कंपोनेंट देखेंगे। तो चूंकि यह थीटा से लगा हुआ घटक है, या हम बल का भी घटक निकाल सकते हैं, दोनों में से किसी का भी घटक निकाल सकते हैं। तो बल भी सदिश राशि है, डी भी सदिश राशि है, दोनों में किसी का भी घटक निकाल सकते हैं। डी का इस डायरेक्शन में घटक निकालूं तो डी कास थीटा होगा। क्यों? क्योंकि पास वाला जो भुजा होता है वह कास थीटा होता है। मैंने आपको शुरुआत में ही समझाया था कि पास वाला घटक कास थीटा होता है। और अभी मैंने परिभाषा में क्या लिखा हुआ है, परिभाषा में लिखा है बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन। तो यहाँ पर देखो, जब यहाँ पर हम कार्य निकालेंगे तो यहाँ पर कार्य कितना हो जाएगा, कार्य W बराबर बल तो F है, तो हो गया F और बल की दिशा में विस्थापन, यह विस्थापन बल की दिशा में नहीं है, बल की दिशा में विस्थापन का घटक d cos theta है, तो हो जाएगा एफ डी कास थीटा। इस प्रकार से W बराबर एफ डी कास थीटा होता है। यह बल निकालने का दूसरा फार्मूला है। देखो बल निकालने के कई फार्मूले हैं, ये सब फार्मूला को आपको ध्यान से समझना है। तो W बराबर होता है एफ डी कास थीटा। यदि बल और विस्थापन के बीच में थीटा कोण हो, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो कि बल और विस्थापन के बीच में थीटा कोण हो, तो उस समय पिंड पर किया गया कार्य जो होता है वह एफ डी कास थीटा के बराबर होता है। इस सूत्र का उपयोग हम वहां करेंगे जहां हमको थीटा पता होगा और एफ पता होगा और डी पता होगा। क्लियर? अब आपको मालूम है कि हमने वेक्टर अलजेब्रा में पढ़ा है, तो वेक्टर अलजेब्रा में डॉट प्रोडक्ट में हमने क्या पढ़ा है, डॉट प्रोडक्ट में हमने पढ़ा है कि ए डॉट बी, जिसको अदिश गुणा कहते हैं, ए डॉट बी बराबर होता है ए बी कास थीटा। ये फार्मूला हमने वेक्टर में पढ़ा है, सदिश में पढ़ा है। इस फार्मूला को हम यूज करें तो जैसे यहाँ पर ए बी कास थीटा है, वैसे यहाँ पर क्या है, एफ डी कास थीटा है। तो एफ डी कास थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, इस प्रकार से यहाँ पर कार्य W बराबर हो जाएगा एफ डॉट डी, दोनों में वेक्टर का साइन लगाओगे, लेकिन W में नहीं लगाओगे क्योंकि W क्या है, अदिश राशि है। और हम ऐसे भी जानते हैं कि दो सदिशों का अदिश गुणनफल सदैव अदिश होता है। यदि आप लोगों को मैथमेटिकल टूल्स में, वेक्टर में, कैलकुलस में प्रॉब्लम है, एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, यदि किसी भी स्टूडेंट को physics पढ़ते समय जो बेसिक मैथ्स है, जैसे ट्रिग्नोमेट्री है, वेक्टर अलजेब्रा है, सदिश बीजगणित, कलन है, अवकलन समाकलन, ये यदि आपसे नहीं बनता, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होता है, बिना उसको जाने आप physics अच्छा नहीं समझ सकते। इसलिए मेरा आपको सजेशन है कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखो जो हमने बहुत से बनाए हुए हैं। बहुत से वीडियो हमने बहुत से प्लेलिस्ट में आप जाके देखो तो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर हमने सारे बेसिक मैथमेटिकल पर वीडियो बनाया हुआ है, तो आप जाके ज़रूर देखो, क्योंकि जब तक आपको वेक्टर, कैलकुलस ये सब पता नहीं होगा तब तक आप physics अच्छा नहीं समझ सकते। ठीक है, उनको आप देखा करो। सबका अपना ओपिनियन होता है, लेकिन मैं तो हमेशा डिटेल स्टडी पर ही भरोसा करता हूँ। मैं सुपरफिशियल ऊपर ऊपर की पढ़ाई पर भरोसा नहीं करता। आपको डिटेल ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि यदि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी निकालना है तो आपको सभी सब्जेक्ट, केवल physics नहीं, आपको पूरे सब्जेक्ट को अच्छे से कंसेप्ट को क्लियर करते हुए गहराई से पढ़ना चाहिए। और यदि आपको सिर्फ बोर्ड एग्जाम पास करना है, आपको केवल इलेवन ट्वेल्थ क्लास पास करना है अच्छे मार्क्स से, तो ज़रूर आप इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट पर फोकस होकर पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखना, आज के डेट में सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स के बेस पर कुछ नहीं होने वाला है। आपको अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में जाने के लिए आईआईटी का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, आपको मेडिकल फील्ड में जाने के लिए नीट का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, आपको अच्छे यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए सीयूईटी का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो आप ट्वेल्थ क्लास के बाद हायर स्टडी के लिए जब जाओगे किसी अच्छे यूनिवर्सिटी या अच्छे कॉलेज पर, तो आपको एंट्रेंस टेस्ट तो देना ही पड़ेगा। और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का एंट्रेंस टेस्ट बहुत डिफ़िकल्ट होता है। डिफ़िकल्ट मीन्स जब तक आप अच्छे से पढ़ाई नहीं करोगे, सूक्ष्मता से नहीं पढ़ोगे, आप नहीं निकाल पाओगे। इसलिए आप फ्यूचर को ध्यान में रखो। बाकी कोर्स फटाफट कंप्लीट करने के चक्कर में यदि आप चीज़ों को ऐसी पढ़ लेते हो तो इन फ्यूचर आपको उसका नुकसान होगा। origin का मतलब होता है जहाँ से कोई चीज़ निकलता है। origin मतलब जहाँ से किसी चीज़ की उत्पत्ति होती है, जहाँ से किसी का उद्भव होता है। जैसे गंगोत्री गंगा का origin है, हमारी गंगा नदी गंगोत्री से निकलती है, तो Gangotri is the origin of Ganga. तो जहाँ से कोई चीज़ की उत्पत्ति होती है उसको origin कहते हैं, इंग्लिश में origin कहते हैं।
हो गया क्लियर यहां तक? तो इसको हम इस तरह से सदिश रूप में लिख सकते हैं। कार्य अदिश राशि है, ध्यान में रखना, कार्य जो है वह अदिश राशि है, क्योंकि दो सदिशों का अदिश गुणनफल अदिश होता है। तो W equal to F dot D होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि इस फार्मूला से किस तरह से आप कार्य निकाल सकते हैं। यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखो, मान लो बल इस तरह से दिया हुआ है, सपोज आपने को एक क्वेश्चन दिया, बल F बराबर two I cap plus J cap plus three K cap, इतना न्यूटन किसी पिंड पर मान लो बल लग रहा है, किसी पिंड पर इतना न्यूटन का बल लग रहा है और उस पिंड पर विस्थापन मान लो I cap minus two J cap plus two K cap है, ये उसमें विस्थापन है, इतना मीटर उसमें विस्थापन हो रहा है। और यदि आपको पूछे कि इस पिंड पर कितना कार्य किया जा रहा है, तो उस पिंड पर किए गए कार्य को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये वाला फार्मूला यूज करेंगे W equal to F dot D। तो चूंकि हमको पता है कि W equal to, चूंकि हमको पता है W equal to होता है F dot D, तो दोनों के वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर देंगे। F का वैल्यू क्या है अपने पास, two I cap plus J cap plus three K cap, ये F का वैल्यू है, और डॉट D का वैल्यू, तो D का वैल्यू ये हो जाएगा I cap minus two J cap plus two K cap, ये हो जाएगा किसका वैल्यू, D का वैल्यू। अब दोनों का यदि मल्टीप्लाई किया जाए, दोनों का गुणा किया जाए तो क्या होगा, आई का आई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जे का जे के साथ में करेंगे, के का के के साथ में। ये सब हमने आपको डॉट प्रोडक्ट में पढ़ाया है, इसी के लिए बोल रहा हूँ कि आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स रिवाइज करो। तो जब इसका मल्टीप्लिकेशन होगा तो क्या हो जाएगा, टू का टू के साथ टू का मल्टीप्लाई होगा, आई का इसका गुणांक कितना है वन, तो कितना हो जाएगा टू। यहाँ पर जे का गुणांक वन है, यहाँ पर जे का गुणांक माइनस टू है तो माइनस टू हो जाएगा। यहाँ के का गुणांक थ्री है, वहाँ के का गुणांक टू है, तो थ्री टू या सिक्स हो जाएगा। इस तरह से टू टू कैंसिल होगा तो सिक्स जूल, सिक्स जूल क्या हो जाएगा, किया गया कार्य होगा। इस प्रकार से इस फार्मूला को यूज करके न्यूमेरिकल्स आता है, ठीक है, ओके। इस प्रकार से ये हम कार्य की गणना कर सकते हैं, कार्य W equal to F dot D। ये नोट कर लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो।
बिल्कुल सभी बोर्ड के लिए सिलेबस है, UP board, Bihar board, Chhattisgarh board, Rajasthan board, Jharkhand board, Maharashtra board, सभी बोर्ड के लिए है ये। जो कुछ भी मैं पढ़ा रहा हूँ सभी बोर्ड के लिए। तो कार्य निकालने का मैं आपको देखो कितना फार्मूला बताया। सबसे पहले direct formula W equal to F dot D, फिर दूसरा फार्मूला हमने देखा W equal to F D cos theta, फिर तीसरा फार्मूला देखा W equal to F dot D, F dot D vector form में, इसका हमने एक एग्जाम्पल भी आपको बताया। इसके बाद हम देखते हैं अचर बल द्वारा किया गया कार्य। ये जो मैं अभी बताया आपको, ये अचर बल द्वारा किया गया कार्य है, मतलब कांस्टेंट फोर्स लग रहा है, इसमें कांस्टेंट फोर्स लग रहा है। और जब कांस्टेंट फोर्स लगता है तो विभिन्न स्थितियों में किए गए कार्य की प्रकृति, ये हम पढ़ते हैं। अब अभी जो मैं बताया वो अचर बल द्वारा किया गया कार्य ही है, ठीक है। अब हम देखते हैं विभिन्न स्थितियों में किए गए कार्य की प्रकृति। तो ये जो कार्य होता है वो तीन तरीके से होता है, या हम कह सकते हैं कार्य के प्रकार। तो इसका जो नेचर है, इसका जो बिहेवियर है वो थ्री टाइप से होता है। पहला होता है धनात्मक कार्य, पहला होता है धनात्मक कार्य, इंग्लिश में बोलेंगे पॉजिटिव WORK. धनात्मक कार्य पॉजिटिव WORK. ये क्या होता है देखो, अभी हमने W equal to F D cos theta formula पढ़ा, तो चूंकि हमको ये फार्मूला पता है कि W equal to होता है F D cos theta. अब यहाँ पर हम यदि कंडीशन ये लगाएं कि यदि थीटा का जो वैल्यू है, यदि थीटा क्या है, जीरो डिग्री है, थीटा जीरो डिग्री है, तो उस कंडीशन में W का वैल्यू कितना हो जाएगा, उस कंडीशन में W का वैल्यू हो जाएगा F into D into cos zero, और cos zero one होता है तो एफ डी के बराबर होगा, और ये जो कार्य है वह पॉजिटिव WORK कहलाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब थीटा जीरो डिग्री हो, अब यहाँ पर आप चित्र में देखो कि थीटा जीरो डिग्री का मतलब क्या है, जब थीटा जीरो डिग्री हो जाएगा तो F और D का डायरेक्शन सेम हो जाएगा। मतलब यदि बल की दिशा और विस्थापन की दिशा सेम हो, जिस दिशा में बल लगाया जा रहा है यदि विस्थापन भी उसी दिशा में हो, जिस दिशा में बल लगाया जा रहा है यदि विस्थापन भी उसी दिशा में हो, तो उस कंडीशन में थीटा का वैल्यू जीरो हो जाता है। और थीटा का वैल्यू जीरो होने पर वो क्या हो जाता है, देखो थीटा का वैल्यू जीरो होने पर, थीटा का वैल्यू जीरो होने पर कार्य पॉजिटिव हो जाता है। इस प्रकार से देखो थीटा जब जीरो हो जाए तो बल और विस्थापन की दिशा सेम हो जाएगा और उस कंडीशन में W बराबर एफ डी होता है, इसे हम पॉजिटिव WORK कहते हैं। तो सामान्य रूप से जो WORK होता है, जैसे किसी पार्टिकल को पुश करते हैं या पुल करते हैं, ढकेलते हैं या खींचते हैं, तो उस कंडीशन में हमारा जो कार्य होता है वह पॉजिटिव होता है। जैसे किसी चीज़ को हमने ढकेला और जिस दिशा में ढकेला उसी दिशा में विस्थापन हो गया, उस टाइम में हमारा WORK पॉजिटिव होता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है। यह कहलाता है धनात्मक कार्य। अब दूसरा हम देखते हैं शून्य कार्य। दूसरा WORK देखते हैं जीरो WORK. ये हम कार्य के प्रकार पढ़ रहे हैं या विभिन्न स्थिति में कार्य पढ़ रहे हैं, ठीक है। जीरो WORK, जीरो WORK क्या होता है ये हमको समझना है। तो जीरो WORK का मतलब होता है जब थीटा क्या हो, 90 डिग्री हो। जब थीटा का वैल्यू 90 डिग्री होता है, थीटा जब 90 अंश होता है तो उस समय कार्य क्या होता है, शून्य होता है। थीटा जीरो डिग्री हो तो कार्य शून्य होता है। ये कैसे होता है देखो, फार्मूला में हम अप्लाई करके देखें। अभी हमारा फार्मूला क्या है, W equal to F D cos theta, और यहाँ पर हम वैल्यू पुटअप कर दें तो एफ डी ये हो जाएगा कास थीटा का वैल्यू 90 डिग्री, कास 90 जीरो होता है तो ये जीरो हो गया। ये जीरो WORK होता है। इस तरह से जीरो का WORK होता है कि जब, जब किसी पिंड पर बल और विस्थापन की दिशा परस्पर लंबवत हो, मतलब जिस दिशा में बल लगाया जाए और विस्थापन उसके ठीक लंबवत दिशा में हो, तब हम उसको क्या कहते हैं, शून्य कार्य कहते हैं। शून्य कार्य का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है WORK ऑफ कुली। एग्जाम्पल कुली का कार्य। कुली के कार्य को कुली अपने सिर पर जब लगेज लेके रेलवे प्लेटफॉर्म पर चलता है तो उस समय उसके कार्य को हम physics के इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जीरो कहते हैं। किस तरह से सिचुएशन होता है देखो, एक फिगर बना के आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं, इसको ध्यान से समझना। मान लो ये रेलवे प्लेटफॉर्म का पाथ है इस तरह से, और यहाँ पर कोई कुली, मैं एक कुली इमेजिन करता हूँ यहाँ पर, सपोज यह एक कुली है, ये रेलवे प्लेटफॉर्म पर अपने सिर पर सपोज कोई लगेज लेके, सपोज इसके सिर पर ये कोई लगेज है और इस लगेज को लेके ये रेलवे प्लेटफॉर्म पर चल रहा है। ये रेलवे प्लेटफॉर्म पर ये कुली इस तरह से चल रहा है। जब यह इस दिशा में गति करता है, अब यहाँ पर आप सिचुएशन को समझना कि रेलवे प्लेटफॉर्म पर यह जो कुली है वो गति करेगा किस दिशा में, यह गति करेगा इस दिशा में, और इस पर जो बल लगेगा, इस पर पिंड पर, पिंड पर जो भार लगेगा वो नीचे लगेगा। देखो ध्यान से समझना, अपने सिर पर जो सामान रखा हुआ है, अपने सिर पर जो लगेज रखा है, वो लगेज नीचे की ओर बल लगाएगा और इस बल का मान होगा यहाँ पर एक्चुअल में बल जो लगा है एफ, वह उस पिंड के भार के बराबर होगा।
लेकिन कूली चलता है इस दिशा में, ये इसके गति की दिशा है, मतलब ये इसका विस्थापन है। रेलवे प्लेटफॉर्म पर वह कूली इधर चलता है और बल ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है और दोनों के बीच में जो कोण है वो 90 अंश है, ये 90 डिग्री है। तो इस सिचुएशन में आप देखो कि विस्थापन, ये विस्थापन की दिशा है और बल की दिशा है, ये लंबवत है, और थीटा को जब हम 90 डिग्री लेते हैं तो कॉस 90 का वैल्यू जीरो होता है, तो कूली का कार्य क्या होता है, जीरो हो जाता है। इस प्रकार से physics के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग आप व्यवहारिक जीवन में कूली को नहीं कह सकते कि आपने कोई कार्य नहीं किया है। आप कूली से लगेज कैरी करा लो और उसके बाद बोलो कि भाई तुमने तो कोई कार्य नहीं किया है, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन physics के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग वह कोई कार्य नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पर कार्य शून्य हो गया है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला कि हम अपने डेली लाइफ में अपने बिहेवियर, बिहेवियर में कुछ भी करते हैं उसको कार्य बोलते हैं। हम अपने डेली लाइफ में बिहेवियर में कुछ भी कहते हैं उसको कार्य कहते हैं, लेकिन physics के अकॉर्डिंग कार्य तभी होता है जब पिंड में विस्थापन हो। ओके, आगे समझ में आपको? लेकिन यही कुली मान लो सीढ़ी पर चढ़ रहा हो तो वहां पर कार्य शून्य नहीं होगा, क्योंकि स्टेयर केस जो होता है, सीढ़ी जो होता है वो तिरछा होता है, क्षैतिज के साथ में कोण बनाया होता है, तो वहां पर कार्य निकालेंगे तो एफ डी कास थीटा से निकलेगा। फिर वहां पर थीटा क्या होगा, सीढ़ी का क्षैतिज के साथ में झुकाव होगा। बहुत बार न्यूमेरिकल इस तरह से आता है, तो न्यूमेरिकल में आपको समझ में आ जाएगा कि हमको कार्य कैसे निकालना है। एक्चुअली जब कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होता है तो न्यूमेरिकल में कोई प्रॉब्लम नहीं होता। न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम सिर्फ उसी स्टूडेंट को है जो जिसको चैप्टर समझ में नहीं आया है, और चैप्टर समझने के साथ साथ चैप्टर में जो फार्मूले यूज हुए हैं वो समझ में नहीं आया, मतलब याद नहीं है, तभी प्रॉब्लम होता है। हम्म, तो ये हो गया जीरो WORK. अब तीसरा जो कार्य होता है उसको हम कहते हैं ऋणात्मक कार्य। तीसरा जो कार्य का प्रकार है उसको कहते हैं ऋणात्मक कार्य, निगेटिव WORK. निगेटिव WORK ऋणात्मक कार्य। ये ऋणात्मक कार्य क्या होता है, देखो निगेटिव WORK या ऋणात्मक कार्य ये क्या होता है। हमने सबसे पहले पॉजिटिव पढ़ा, फिर जीरो पढ़ा, अब निगेटिव। निगेटिव WORK में क्या होता है, थीटा 180 डिग्री होता है। देखो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना, ये सब कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं कि निगेटिव WORK किस कंडीशन में होता है। निगेटिव WORK जब थीटा इक्वल टू 180 डिग्री हो, थीटा का मान 180 अंश हो, तब WORK निगेटिव होता है। क्यों? क्योंकि W का फार्मूला होता है F D cos theta that equal to, यहाँ पर हम F D cos 180 degree put करें तो कास 180 अंश का मान ऋण एक होता है, तो माइनस एफ डी होगा, और इस कंडीशन में जो WORK है वह निगेटिव WORK कहलाता है।
उस कंडीशन में यह WORK क्या कहलाता है, निगेटिव कहलाता है। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि थीटा जब 180 डिग्री होता है तो जो किया, किया गया कार्य है वह निगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है। अब हमको इसको एग्जाम्पल से समझना है। ये तो कॉन्सेप्ट हो गया, इससे समझ में नहीं आता कि भाई निगेटिव WORK कैसे होता होगा। तो निगेटिव WORK के कुछ एग्जाम्पल हैं, ऋणात्मक कार्य के कुछ एग्जाम्पल हैं, जिसमें सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल है घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य। इसका मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं। पहला, घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य। घर्षण बल द्वारा किया गया जो कार्य होता है वह निगेटिव WORK के कैटेगरी में आता है। कैसे निगेटिव WORK के कैटेगरी में आता है, देखो इस चित्र की सहायता से मैं इसको आपको समझा रहा हूं। सपोज कोई ये सरफेस है, कोई क्षैतिज सरफेस है, यहाँ पर मान लो कोई पिंड रखा हुआ है। अब आपको मालूम है कि इस पिंड पर यदि हम इस दिशा में बल लगाएं, यदि इस पिंड पर इस दिशा में बल लगाएं तो उस दिशा में बल लगाने से आपको मालूम है कि घर्षण बल इस दिशा में कार्य करता है। इस प्रकार से देखो कि ये जो है बल, बाह्य बल F है और इस डायरेक्शन में लगाया गया बल एफ एस है, और लेकिन पिंड विस्थापित हो रहा है इस दिशा में, पिंड गति कर रहा है इस, इस दिशा में। बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि निगेटिव WORK का, ऋणात्मक कार्य का उदाहरण कई स्टूडेंट को ढंग से समझ में नहीं आता, इसलिए बहुत ध्यान से समझना इसको। तो यहाँ पर देखो बल हम इस दिशा में लगा रहे हैं, ये बाह्य बल है, लेकिन बाह्य बल के कारण जो घर्षण बल उत्पन्न हो रहा है वो पीछे है। अब पिंड का विस्थापन की दिशा ये है, पिंड के विस्थापन की दिशा ये है और घर्षण बल की दिशा ये है, और दोनों के बीच में देखो, दोनों के बीच में यहाँ पर क्या है, 180 अंश का कोण बना हुआ है, 180 अंश का कोण बना हुआ है। क्योंकि घर्षण बल पीछे कार्य कर रहा है, इसीलिए मैंने लिखा है कि घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य, इस बल द्वारा नहीं। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ये बाह्य बल के द्वारा किया गया कार्य यहाँ पर धनात्मक है, बाह्य बल के द्वारा किया गया कार्य यहाँ पर धनात्मक है, लेकिन घर्षण बल के द्वारा किया गया जो कार्य है वह ऋणात्मक है। तो यहाँ पर पिंड में दो तरह का बल कार्य कर रहा है, एक एक्सटर्नल फोर्स, एक बाह्य बल जो बाहर से लग रहा है ये, तो इसके द्वारा किया गया कार्य को हम पॉजिटिव लेंगे, लेकिन घर्षण बल के द्वारा जो किया गया कार्य है उसको हम क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे, क्योंकि इसकी दिशा विपरीत है। तो घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य क्या होता है, निगेटिव होता है। दूसरा एग्जाम्पल है स्प्रिंग द्वारा किया गया कार्य। स्प्रिंग, आपको पता है स्प्रिंग को जब हम खींचते हैं तो बल अंदर की ओर लगता है, स्प्रिंग को हम खींचते हैं तो स्प्रिंग में बल अंदर की ओर लगता है, तो स्प्रिंग जो अंदर की ओर खिंचाव है और बाहर के साइड में विस्थापन है, दोनों की दिशा विपरीत होती है। श्यानता बल के द्वारा किया गया कार्य, मतलब जितने विरोधी बल हैं, जो अपोजिशन फोर्स हैं, वो सब के सब निगेटिव WORK करते हैं, ठीक है, तो ऋणात्मक कार्य कहलाता है। इस प्रकार से हमने देखा कि कार्य के कितने प्रकार होते हैं, कार्य के तीन प्रकार होते हैं। एक बार मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, ध्यान से समझना। विभिन्न स्थितियों में किए गए कार्य की प्रकृति हम पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले धनात्मक कार्य, जब थीटा जीरो होता है तो कार्य धनात्मक होता है। फिर हमने देखा शून्य कार्य, तो जब थीटा 90 डिग्री होता है तो उस समय कार्य क्या होता है, जीरो होता है। फॉर एग्जाम्पल कुली का कार्य, ठीक है। इसके बाद देखो ऋणात्मक कार्य, जब थीटा 180 डिग्री होता है तो उस समय ये निगेटिव WORK होता है, जैसे घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य। तो ये जो हमने पढ़ा वो क्या है, कार्य का प्रकार है। यहाँ तक कोई डाउट किसी को, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? या आप नोट डाउन कर लो। आप लोग साथ में रफ कॉपी में नोट करते हुए चला करो, उससे क्या है ऑफलाइन की फीलिंग आती है, ऐसा लगता है कि हम ऑफलाइन क्लास में हैं। सिर्फ लेक्चर सुनने से, physics के क्लास में सिर्फ लेक्चर सुनना काम का नहीं होता, आप साथ में लिखो, समझो, कोई डाउट है तो आप चैट बॉक्स में लिखो भी, तो फिर क्लास इंटरेक्टिव होता है, तब लगता है कि क्लास हमको अच्छे से समझ में आ रहा है। हो गया, चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं किसी परिवर्ती बल द्वारा किया गया कार्य, जैसे वेरिएबल फोर्स है। अभी तक हमने पढ़ा कांस्टेंट फोर्स, मतलब यहाँ पर बल का मान जो है वह नियत है। यदि हम परिवर्ती बल द्वारा किया गया कार्य करें तो परिवर्ती बल द्वारा क्या होता है, पिंड के विस्थापन में लगातार क्या होता है, परिवर्तन जो होता है वो अलग-अलग होता है। जैसे मान लो हम 10 न्यूटन का बल लगाए तो विस्थापन अलग होगा, हम 5 न्यूटन का बल लगाए तो विस्थापन अलग होगा, हम 25 न्यूटन का बल लगा दिए तो विस्थापन अलग होगा। मतलब जब फोर्स वेरिएबल होता है, बल के मान को हम अलग-अलग लगाते हैं, तो उस कंडीशन में किया गया कार्य क्या होता है, अलग होता है। तो उस समय कार्य किस तरह से निकलता है देखो, तो उसके लिए मैं डायरेक्ट आपको इंटीग्रेशन का फार्मूला बता रहा हूं। उस समय कार्य आप इस फार्मूला से निकालोगे, W equal to integration of F into D X from X one to X two. यहाँ पर X one to X two क्यों लिया गया है, ये लोअर लिमिट अपर लिमिट है, क्योंकि जब बल परिवर्ती होगा तो विस्थापन भी परिवर्ती होगा। तो इस इंटीग्रेशन के फार्मूला से हम इस प्रकार से इसको निकालते हैं। देखो ये आप एक एग्जांपल मैं बताता हूँ न्यूमेरिकल, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर मान लो हमने एक बल ले लिया, मान लो किसी पिंड पर लगाया गया बल two x plus three newton है। मान लो किसी पिंड पर हमने two x plus three newton का बल लगाया, तो पिंड पर टू एक्स प्लस थ्री न्यूटन का बल लगाने से मान लो पिंड में विस्थापन, विस्थापन जो होता है यहाँ पर एक्स से प्रदर्शित कर रहे हैं, विस्थापन एक मीटर से दो मीटर तक होता है। जो विस्थापन है वह वन मीटर से टू मीटर तक होता है। तो किसी पिंड पर टू एक्स प्लस थ्री न्यूटन का बल लगाने से यदि उसमें विस्थापन वन मीटर से टू मीटर तक हो तो उस पिंड में किया गया कार्य कितना होगा, ये हमको कैलकुलेट करना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन इंटीग्रेशन मेथड से बनेंगे। इस इस पैटर्न से क्वेश्चन NEET में कई बार पूछा जा चुका है। तो W इक्वल टू उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, integration of f d x. F का मान है टू एक्स प्लस थ्री, तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री और इंटू डी एक्स, फार्मूला में होता है एफ इंटू डी एक्स, और x one to x two इसका लिमिट है जो कि वन मीटर से टू मीटर दिया हुआ है, तो लोअर लिमिट वन हो जाएगा और अपर लिमिट टू हो जाएगा। इस प्रकार से हम इस मान को सूत्र में रख देंगे समाकलन के। अब हमको यहाँ पर समाकलन करना आना चाहिए। तो यहाँ पर जब हम समाकलन करेंगे तो हमको इसका आंसर मिलेगा दैट इक्वल, तो टू एक्स का हम समाकलन करेंगे, समाकलन का चिन्ह को हटा देते हैं, ये ब्रैकेट लगा देते हैं, टू तो कांस्टेंट है, टू रहेगा, और x का जो समाकलन है वह एक्स स्क्वायर अपॉइंट टू होगा। ये समाकलन आपको आना चाहिए, ये x to the power n plus one upon n plus one के फार्मूला से बना है। यदि ये सब नहीं आता तो आप जरूर बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पढ़ो। तो हो जाएगा two into x square upon two और प्लस थ्री को इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये थ्री एक्स हो जाएगा, और इसका लिमिट होगा वन टू टू, एक से लेके दो इसका लिमिट होगा। अब यहाँ पर हम लिमिट को पुट करते हैं तो दैट इक्वल, देखो लिमिट पुट करने पर क्या होगा, यहाँ पर टू टू के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पर हम एक्स के जगह अपर लिमिट पुट करेंगे तो हो जाएगा टू का square plus three into two और माइनस, फिर हम लोअर लिमिट रखेंगे और लोअर लिमिट मतलब निम्न सीमा वन है, तो हो जाएगा वन का स्क्वायर और माइनस थ्री इंटू वन, ये दोनों को हम माइनस करते हैं क्योंकि इंटीग्रेशन में लिमिट पुट करने का फार्मूला क्या होता है, upper limit minus lower limit. ये पुटअप करेंगे, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर ये फोर हो गया, प्लस थ्री टू जा सिक्स हो गया, माइनस वन माइनस थ्री। इस प्रकार से देखो टेन में अपन क्या करेंगे, फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा सिक्स। इस तरह से सिक्स जूल, सिक्स जूल इसका आंसर होगा। इस तरह से परिवर्ती बल के द्वारा हम कार्य निकाल सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार कई बार NEET में इस पैटर्न पर क्वेश्चन आया हुआ है क्योंकि इंटीग्रेशन का मेथड NEET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये हुआ कार्य, कार्य के प्रकार, कार्य कितने तरीके से हम निकाल सकते हैं। देखो ऊर्जा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है physics का, बहुत ब्रॉड सेंस है, बहुत बड़ा सेंस है एनर्जी का। एक्चुअली हमारा पूरा जो यूनिवर्स है, हमारा जो पूरा ब्रह्मांड है, वह ऊर्जा का ही एक रूप है।
आपको मालूम है कि पूरा हमारा ब्रह्मांड, पूरा हमारा जो गैलेक्सी है, पूरा यूनिवर्स, जितना कुछ हम जानते हैं, देखते हैं, उसको हम ऊर्जा का ही एक रूप मानते हैं, वह एनर्जी ही है। और जो भी घटना होते हैं आप इस यूनिवर्स में देख रहे हो, वहाँ कुछ नहीं हो रहा है, बस एक ऊर्जा का दूसरे ऊर्जा में रूपांतरण हो रहा है। जो भी एक्टिविटी आप देख रहे हो पूरे यूनिवर्स में, कोई भी एक्टिविटी, कोई भी क्रियाकलाप आप देख रहे हो, वह पूरा का पूरा क्रियाकलाप सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा के स्थानांतरण, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी का ही परिणाम है जो आप देख रहे हो। तो ऊर्जा का बहुत स्वरूप है ब्रह्मांड में, एक्चुअल हमारा पूरा गैलेक्सी ही एक ऊर्जा का रूप है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन में बता दूं कि एनर्जी बहुत तरह का होता है, जैसे विद्युत ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, ताप ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, ये सब ऊर्जा के प्रकार हैं। मतलब ओवरऑल मैं सीधा आपको सिंगल वर्ड में बता दिया कि जो कुछ भी आप देख रहे हो सब ऊर्जा का रूप है। लेकिन बेसिकली हमको इस चैप्टर में जो पढ़ना है, ग्यारहवीं क्लास में हमको जो ऊर्जा का रूप पढ़ना है, उसमें हमको मैकेनिकल एनर्जी पढ़ना है, यांत्रिक ऊर्जा। और यांत्रिक ऊर्जा के दो प्रकार होते हैं, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा। तो वास्तव में ऊर्जा क्या है? कार्य करने की क्षमता। The efficiency of doing work is energy कहा जाता है इंग्लिश में। मतलब हमारे काम करने की जो क्षमता होती है, हमारे कार्य करने की जो क्षमता होती है, वही ऊर्जा होती है। इसीलिए ऊर्जा का मात्रक भी जूल है और कार्य का मात्रक भी जूल है। वास्तव में जो हम कार्य करते हैं वही हमारे द्वारा किया गया कार्य ऊर्जा के रूप में रूपांतरित होता है। सामान्य रूप से मैं अपनी हथेली को इस प्रकार से रगड़ूं तो हथेली गर्म हो जाता है, क्योंकि मैं यहाँ जो मैकेनिकल एनर्जी दे रहा हूँ वह हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जा रहा है। मतलब कहीं पर भी आप ऊर्जा कार्य कर रहे हो वहाँ वह ऊर्जा के रूप में रूपांतरण हो रहा है। तो ऊर्जा का इस तरह से बहुत ब्रॉड सेंस है physics में, और यहाँ पर हमको इस क्लास में सिर्फ स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के बारे में पढ़ना है। ओके, बाकी ऊर्जा का बहुत स्वरूप है। जैसे जैसे आप हायर क्लास में जाओगे तो आप ऊर्जा के बहुत से रूप का अध्ययन करोगे। तो ऊर्जा के दो रूप हमको पढ़ना है, स्थितिज ऊर्जा और दूसरा है गतिज ऊर्जा, kinetic energy, potential energy and kinetic energy. ये दोनों ऊर्जा क्या होते हैं देखो, अभी हम दोनों को बारी बारी से इसका फार्मूला डिराइव करेंगे। स्थितिज ऊर्जा का मतलब होता है किसी भी पिंड के रेस्ट कंडीशन में, जब कोई पिंड स्थिर अवस्था में होता है, स्थिर पिंडों पर जो ऊर्जा होती है, जो रेस्ट बॉडी होते हैं, जो रेस्ट बॉडी आप देख रहे हो कहीं पर भी, आप अपने सराउंडिंग में जो भी स्थिर पिंड देख रहे हो, वो सभी स्थिर पिंड में क्या है, स्थितिज ऊर्जा है। और जितना भी आप मूविंग बॉडी देख रहे हो, जो गतिशील पिंड है, जितने भी आप गतिशील पिंड देख रहे हो उन सभी गतिशील पिंडों में क्या है, काइनेटिक एनर्जी है, गतिज ऊर्जा है। इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं कि स्थिर पिंडों पर जो ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा है और गतिशील पिंडों पर जो ऊर्जा होती है वो गतिज ऊर्जा होती है। और ये ऊर्जा क्या है, मैकेनिकल एनर्जी का प्रकार है, मतलब यांत्रिक ऊर्जा का प्रकार है। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि ये जो हम पढ़ाई कर रहे हैं वास्तव में क्या है, वो यांत्रिक ऊर्जा है, mechanical energy, the form of mechanical energy, मतलब यांत्रिक ऊर्जा के प्रकार हैं। ओके, अब यहाँ पर हम देखें कि स्थितिज ऊर्जा का मैथमेटिकल फॉर्म क्या होता है, उसको गणितीय रूप में कैसे हम प्रदर्शित करते हैं। फिर हम देखेंगे कि गतिज ऊर्जा को हम गणितीय रूप में किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं। तो बारी बारी से हम एक एक ऊर्जा को पढ़ते जाते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं हम स्थितिज ऊर्जा। तो ये हमारा स्थितिज ऊर्जा, हम देखें कि वास्तव में स्थितिज ऊर्जा क्या है। स्थितिज ऊर्जा को समझने के लिए हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा समझेंगे। गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होता क्या है, देखो जैसे मान लो हमारे पास ग्राउंड सरफेस में मान लो यह कोई सतह है और इस सतह पर मान लो एक पिंड है। इस सतह पर मान लो हमने एक पिंड लिया ये, और इस पिंड को हमने इसके प्रारंभिक स्थिति से ऊपर की ओर उठाया। सपोज हम इसको ऊपर उठाए और क्षैतिज सतह से उठा के हमने इसको एच हाइट ऊपर मान लो हमने शिफ्ट कर दिया। ये यहाँ पर आप कंडीशन को समझना कि मान लो ये कोई क्षैतिज धरातल है और इस क्षैतिज धरातल से हमने इस एम द्रव्यमान के पिंड को, मान लो इसका द्रव्यमान एम है, और इसको हमने क्या किया, ऊपर बल लगा के, बल एफ लगा के इसको ऊपर उठाया और यहाँ पर हम उसको एच हाइट ऊपर में शिफ्ट कर दिए। अब एच ऊंचाई ऊपर चला गया। तो मान लो हमने पिंड को किसी क्षैतिज स्थिति से, जमीन से, धरातल से उठा के एफ बल लगा के एच ऊंचाई पर शिफ्ट कर दिया। जैसे हम एच ऊंचाई पर शिफ्ट करेंगे तो वास्तव में हम ये जो बल लगाए हैं ये किसके विरुद्ध लगाए हैं, ये बल हमने लगाया है इसके भार के विरुद्ध, क्योंकि भार हमेशा नीचे की ओर कार्य करता है और इस भार के अगेंस्ट हमने उसको उठाने में बल लगाया है। जैसे किसी भी पिंड को आप पृथ्वी से, किसी भी पिंड को जो आप पृथ्वी के सतह से ऊपर उठाते हो तो आपको उसके भार के अगेंस्ट, मतलब उसके भार के विपरीत दिशा में आपको बल लगाना पड़ता है और उस कारण हम क्या करते हैं, पिंड को हम ऊपर उठा पाते हैं। क्लियर? तो अब यहाँ पर हम देखें कि पिंड को जब हम इस स्थिति से, मान लो पिंड का ये ए पोजीशन है, पिंड के ए पोजीशन से बी पोजीशन तक उठाने में हम उस पर कितना कार्य किए, इसकी हम गणना करते हैं। तो हम यहाँ पर गणना कर लेते हैं पिंड पर किया गया कार्य।
पिंड पर किया गया कार्य, एच ऊंचाई ऊपर उठाने में पिंड पर किया गया कार्य, ये हम पिंड पर किया गया कार्य निकालें तो पिंड पर किया गया कार्य मान लो उसको हम डब्ल्यू कह दें तो कार्य बराबर होता है क्या, बल गुणित विस्थापन। तो हमने इसमें बल F लगाया और विस्थापन हमने क्या कितना किया, H, क्योंकि हम इसके प्रारंभिक स्थिति A से लेकर B तक H ऊंचाई उसको ऊपर उठाया तो उसका विस्थापन कितना हो गया, H हो गया। फिर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो हम बल लगा रहे हैं वह उसके भार के विरुद्ध लगा रहे हैं, तो F को हम किसके बराबर लिख सकते हैं, mg के बराबर लिख सकते हैं, और ये हो जाएगा mgh। और हमको मालूम है कि किसी भी पिंड पर जो किया गया कार्य होता है, किसी भी पिंड पर जो किया गया कार्य होता है उसी कार्य को हम क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। तो चूंकि यहाँ पर हमने स्थिर पिंड पर कार्य किया है तो इस कार्य को हम क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा पीई। पीई क्या है, शॉर्ट फॉर्म है। स्थितिज ऊर्जा को पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं और शॉर्ट फॉर्म में हमेशा इसको पीई हम लिखेंगे। पीई का मतलब पोटेंशियल एनर्जी। इस प्रकार से स्थितिज ऊर्जा का मतलब पोटेंशियल एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी mgh के बराबर होता है। इस प्रकार से किसी भी पिंड पर, किसी भी पिंड पर एच ऊंचाई ऊपर ले जाने पर जो उस पर हम कार्य करते हैं वही उस पिंड पर स्थितिज ऊर्जा के रूप में स्टोर होता है। हमने किसी भी पिंड को जमीन की सतह से ऊपर उठाया तो उस पर जो कार्य किया वही स्थितिज ऊर्जा है और यह हमेशा mgh के बराबर होता है, जहां पर mg क्या है, पिंड का भार है और h वह ऊंचाई है जो पृथ्वी सतह से हमने उसको ऊपर उठाया। कुल मिला के किसी भी पिंड का जो स्थितिज ऊर्जा है वह कंप्लीटली हाइट पर डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि वेट तो कांस्टेंट है उसका। किसी भी पिंड का वेट उस पर्टिकुलर प्लेस पर, प्लेस चेंज होने पर वेट चेंज हो जाता है क्योंकि जी चेंज होता है। लेकिन यहाँ पर मैं किसी विशेष स्थिति की बात कर रहा हूँ, तो किसी विशेष स्थिति में, किसी विशेष स्थान में, प्लेस में जी का मान कांस्टेंट होता है। That means वहाँ उसका भार भी कांस्टेंट होता है। तो उस स्थान पर उसकी स्थितिज ऊर्जा कंप्लीटली किस पर डिपेंड करता है, हाइट पर डिपेंड करता है। जितनी अधिक ऊंचाई पर हम जाते जाते हैं उसकी स्थितिज ऊर्जा उतनी ही अधिक होती जाती है। तो जमीन से मतलब पृथ्वी की सतह से जैसे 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 पिंड का हाइट ऊपर उठता जाता है वैसे वैसे उसकी स्थितिज ऊर्जा बढ़ती जाती है। जैसे मान लो मैं इस पेन को यहाँ पर उठाया, इसकी स्थितिज ऊर्जा बढ़ रही है, हाइट बढ़ रहा है तो, और यहाँ पर जब मैं इसको रोक दिया तो उसके पास एम जी एच स्टोर हो गया, और जैसे हम उसको छोड़ते हैं तो वही फिर काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाता है और नीचे गिरने लगता है। That means वो अपने अंदर स्थितिज ऊर्जा को स्टोर करके रखा है। कुछ और एग्जाम्पल है तो मैंने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बताया। और जैसे पोटेंशियल एनर्जी, जैसे आपने बच्चों का खिलौना देखा होगा, चाबी भरने वाला खिलौना, तो बच्चों के चाबी भरने वाले खिलौने में अंदर में एक स्प्रिंग लगा होता है और जब हम उसमें चाबी भरते हैं, मतलब उसके की को घुमाते हैं, तो आपने देखा होगा कि खिलौने के अंदर का जो स्प्रिंग है वो धीरे धीरे सिकुड़ता जाता है। तो जो हम उसको गतिज ऊर्जा देते हैं घुमाने में, वह स्प्रिंग के अंदर, वो स्प्रिंग की ऊर्जा है, वह स्थितिज ऊर्जा के रूप में स्टोर होते जाता है। और जैसे ही हम क्या करते हैं, खिलौने को ज़मीन पर छोड़ते हैं, तो खिलौने को ज़मीन पर छोड़ते ही उस स्प्रिंग के अंदर में जो पोटेंशियल एनर्जी होता है, उस स्प्रिंग के अंदर में जो स्थितिज ऊर्जा होता है, वो अगेन काइनेटिक एनर्जी में चेंज होता है। इस प्रकार से वो पोटेंशियल एनर्जी पुनः काइनेटिक एनर्जी में, गतिज ऊर्जा में चेंज होता है और खिलौना दौड़ने लगता है। इस प्रकार से आप पूरे ब्रह्मांड में जो भी एक्टिविटी देख रहे हो, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जहां भी आप कोई भी एक्शन या रिएक्शन देख रहे हो, वो सब ऊर्जा के रूपांतरण के कारण है। एक ऊर्जा का दूसरे ऊर्जा में रूपांतरण हो रहा है। ओके, तो यह है स्थितिज ऊर्जा। इसके बाद हम पढ़ेंगे काइनेटिक ऊर्जा। इतना आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, काइनेटिक एनर्जी। रीना, वेट और मास अलग अलग चीज होता है। वेट और मास में डिफरेंस ये है कि मास जो होता है वो कांस्टेंट होता है। किसी भी पिंड का जो द्रव्यमान है वह सदैव नियत होता है, चाहे आप पृथ्वी में रहो, चाहे आप मून में चले जाओ, चाहे आप मार्स में चले जाओ, चाहे आप अंतरिक्ष में चले जाओ, आपका द्रव्यमान नियत रहेगा। लेकिन जब द्रव्यमान में गुरुत्वीय त्वरण का गुणा हो जाता है तो वह भार कहलाता है, वह वेट कहलाता है। और जी का मान चूंकि बदलते रहता है, अभी हम गुरुत्वाकर्षण के चैप्टर में आगे पढ़ेंगे कि जी का मान बदलते रहता है, स्थान बदलने पर बदल जाता है, ऊंचाई के साथ बदल जाता है, गहराई के साथ बदल जाता है, दूसरे प्लेनेट पर जाने पर बदल जाता है। तो भार क्या है, परिवर्तनशील राशि है। द्रव्यमान सदैव नियत होता है। द्रव्यमान तो उसके इकाई आयतन पर या इकाई लंबाई क्षेत्रफल पर उपस्थित अणुओं की संख्या पर डिपेंड करता है, जो कि हमेशा कांस्टेंट रहेगा। बट वेट जी पर डिपेंड करता है। तो वेट जी पर डिपेंड करने के कारण चूंकि जी बदल जाता है, इसलिए बॉडी का वेट भी क्या होता है, बदलते रहता है। ओके, तो मास और वेट में डिफरेंस है। Mass is always constant but weight is variable. द्रव्यमान हमेशा नियत होता है, जबकि भार क्या होते रहता है, बदलते रहता है। ओके, चलिए अब हम पढ़ते हैं गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी। देखो अभी मैंने आपको बताया कि गतिशील पिंडों में जो ऊर्जा होती है, जब कोई पिंड गतिशील हो, मूविंग कंडीशन में हो, तो उसमें जो ऊर्जा होती है उसको हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे मान लो कोई कार गतिशील है, कोई बाइक गतिशील है, ट्रेन गतिशील है, कोई भी चीज यदि गतिशील है, और गतिशील होने का मतलब है उस पिंड की स्थिति में परिवर्तन हो रहा है, गति का मतलब ही है कि समय के सापेक्ष पिंड के स्थिति में परिवर्तन हो रहा है। तो जब कोई पिंड अपने पोजीशन को चेंज करता है, that means गतिशील होता है, तो गतिशील अवस्था में उसमें जो ऊर्जा होती है उसको हम क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा कहते हैं। इस प्रकार से हम देखें कि गतिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होता है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम मान लेते हैं, माना कि को मैं बहुत शॉर्ट में यहाँ पर लिख रहा हूँ। देखो कि मान लो अपने पास कोई स्मॉल एम द्रव्यमान का पिंड है, पिंड का द्रव्यमान स्मॉल एम है, क्लियर। उसमें एफ बल लगाया गया है, उसमें ए त्वरण हुआ, टी समय पश्चात मान लो उसका विस्थापन डी है और उसका प्रारंभिक वेग यू है, अंतिम वेग v है, ये सब हमने मान लिया। एम द्रव्यमान का पिंड है, एम क्या है, पिंड का द्रव्यमान है। यहाँ पर संकेतों को ध्यान से समझना। एम क्या है, पिंड का द्रव्यमान है, एफ पिंड पर लगाया गया बल है, ए पिंड पर उत्पन्न त्वरण है, टी क्या है, समय है, डी उसका दूरी या विस्थापन है, यू इसका प्रारंभिक वेग है और v उसका अंतिम वेग है। मान लो ऐसा वेरिएबल हमने मान लिया। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मान लो कोई पिंड स्थिर अवस्था से गतिशील है या गतिशील पिंड को हमने क्या मान लिया, स्थिर मान लिया। थोड़ा ध्यान से समझना सिचुएशन को। मान लो हमारे पास कोई पिंड है और वो पिंड गतिशील है। मान लो हम कार ड्राइव कर रहे हैं और कार को हम अब रोकना चाहते हैं ब्रेक अप्लाई करके, ठीक है, गतिशील पिंड पर ब्रेक अप्लाई करके या बल लगा के उसको हम रोकना चाहते हैं। तो जब किसी गतिशील पिंड को हम रोकते हैं, बल लगा के रोकते हैं, तो क्या होगा, देखो गति के तृतीय समीकरण से, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, गति के तृतीय समीकरण से, इतना इंग्लिश में आप लिख सकते हैं ना। थर्ड लॉ ऑफ मोशन से अपने को मालूम है वी स्क्वायर इक्वल टू होता है U square plus two A S, ये होता है। और मान लो पिंड रुक गया, मान लो पिंड रुक गया तो अंतिम वेग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। जब गतिशील पिंड को ब्रेक अप्लाई करके रोक दिया जाता है तो उसका अंतिम वेग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से इसका अंतिम वेग शून्य हो जाएगा। प्रारंभिक वेग को मान लो हमने v मान लिया तो v square हो जाएगा। और चूंकि हम उसको रोक रहे हैं, चूंकि पिंड को हम रोक रहे हैं, तो पिंड को रोकेंगे तो पिंड को रोकने से क्या होगा, मंदन होगा। पिंड को गति प्रदान करने से त्वरण होता है और पिंड को जब रोका जाता है तो उसमें क्या होता है, मंदन होता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि यह माइनस हो जाएगा टू ए और विस्थापन को हमने डी लिया है तो डी निकाल लेंगे। दैट इंप्लाइज यहाँ से यदि हम टू इसको ट्रांसफर करें तो two A D equal to हो जाएगा वी स्क्वायर। देयरफॉर यहाँ से मैं ए डी का मान निकालूं तो वन अपॉइंट टू इधर ट्रांसफर करेंगे तो one upon two V square हो जाएगा। इसको दे दिया हमने रिलेशन नंबर फर्स्ट, जो कि ए डी का वैल्यू है।
यह मान लो ए डी का वैल्यू है, A D equal to one upon two V square. Clear. अब यहाँ पर हम देखें कि हमने पिंड को रोकने में कार्य कितना किया, क्योंकि कभी भी आपको ऊर्जा का गणना करना है तो ऊर्जा का गणना करने के लिए सबसे पहले हमको किसका गणना करना पड़ता है, कार्य का गणना पड़ता है। तो हम कार्य निकालें तो उस पर कितना किया गया कार्य है, मतलब हमने उस पर क्या कार्य किया, ये इसका गणना करेंगे। तो अगेन पुनः पिंड पर किया गया कार्य, पिंड पर कार्य W बराबर क्या होगा, F इंटू डी, बल गुणित विस्थापन, दैट इक्वल ये जो बल है उसको हम लिख सकते हैं द्रव्यमान गुणित त्वरण। तो ये हमने लिया द्रव्यमान गुणित त्वरण और इंटू डी, ये ले लिया। अब यहाँ पर देखो हम ए डी का वैल्यू निकाल के रखे हैं, समीकरण एक में देखो हम ए डी का वैल्यू निकाल के रखे हैं और इस ए डी के वैल्यू को यहाँ पर पुटअप कर दिया जाए। तो ए डी के वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एम, और ए डी का वैल्यू है one upon two V square, इस तरह से। और यही जो हमारे द्वारा किया गया कार्य है वह ऊर्जा में रूपांतरित हो रहा है। मैं अभी आपको बार बार बता रहा हूँ कि पहले भी हमने क्या किया था, कार्य निकाला था और कार्य को हमने बताया था पोटेंशियल एनर्जी। और यहाँ पर भी हम क्या निकाल रहे हैं, कार्य, और यही हमारे द्वारा किया गया कार्य बन जाएगा क्या, काइनेटिक एनर्जी। तो देयरफॉर, देयरफॉर लास्ट में इस कार्य को हम क्या लिख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि गतिशील पिंड पर है तो काइनेटिक एनर्जी, और इसको व्यवस्थित करके हम लिख सकते हैं one upon two M V square. इसीलिए गतिज ऊर्जा का फार्मूला होता है one upon two M V square. ये है गतिज ऊर्जा का फार्मूला। जिस प्रकार से स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला एम जी एच होता है, उसी प्रकार से गतिज ऊर्जा का फार्मूला होता है one upon two M V square. ये कहलाता है काइनेटिक एनर्जी। इस प्रकार से गतिशील पिंडों में, इस प्रकार से गतिशील पिंडों में जो ऊर्जा होती है उसको हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। चलिए अब हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ते हैं और अगला हमारा टॉपिक है कार्य ऊर्जा प्रमेय, work energy power theorem. Work energy theorem, कार्य और ऊर्जा पर क्या प्रमेय है ये हमको समझना है। तो एक्चुअल में अभी मैं आपको जो एक्सप्लेन किया वही वर्क एनर्जी थ्योरम है। वर्क एनर्जी थ्योरम का मतलब क्या है कि जो हम कार्य करते हैं, जो हम कार्य करते हैं वही हमारे द्वारा कार्य ऊर्जा में रूपांतरित होता है। अभी मैं आपको चैप्टर के स्टार्टिंग से बार-बार यही बात बता रहा हूँ कि the amount of doing work is energy. हमारे द्वारा किए गए कार्य की जो मात्रा है उसी को हम क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। तो कार्य और ऊर्जा का बहुत ज़्यादा संबंध है और यहाँ पर हमको समझना है कि कार्य और ऊर्जा के बीच में क्या संबंध है, कार्य ऊर्जा प्रमेय क्या होता है। तो अभी जो हमने टॉपिक पढ़ा सेम टॉपिक को हम थोड़ा सा चेंज करके पढ़ेंगे। यहाँ पर हम सपोज कर लेते हैं पुनः कि पिंड का द्रव्यमान m है, त्वरण a है, उसमें बल F लगाया गया है, t समय पश्चात उसमें विस्थापन मान लो d है, उसका प्रारंभिक वेग u है, उसका अंतिम वेग v है। अब यहाँ पर हम पिंड को स्थिर अवस्था में नहीं लाएंगे, मतलब पिंड लगातार गतिशील है। दैट मीन्स you यहाँ पर पिंड का प्रारंभिक वेग है और v उसका अंतिम वेग है। जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि हमने एक गतिशील कार को ब्रेक अप्लाई करके रोक दिया, एक गतिशील कार को हमने ब्रेक अप्लाई करके रोक दिया, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि अब हमने ब्रेक अप्लाई करके उसको रोका नहीं बल्कि उसके गति को परिवर्तित किया। कहने का मतलब पहले वेग मान लो ज़्यादा था तो हमने कम कर दिया, या कम था तो हमने उसके वेग को क्या कर दिया, ज़्यादा कर दिया। मतलब या तो त्वरित कर दिया या तो मंदित कर दिया। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि किस प्रकार से ऐसा करने से उसमें चेंजेस आता है। ठीक है, चलिए तो देखें, सबसे पहले वही काम करेंगे इसके कैलकुलेशन में, क्या, गति के तृतीय समीकरण से, गति के तृतीय समीकरण से, गति के तृतीय समीकरण को हम कहते हैं v square equal to U square plus two A S. ये गति का तृतीय समीकरण है, v square equal to U square plus two A S. अब इसको यदि हम आगे सॉल्व करें तो ये हो जाएगा वी स्क्वायर इक्वल, इसको मैं यू स्क्वायर और प्लस मान लो इसमें त्वरण हो रहा है तो ये हमने लिख लिया टू ए और विस्थापन को हमने क्या लिया है डी, तो टू ए डी हो जाएगा। इस प्रकार से इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा v square minus U square equal to two A D होगा। और देयरफॉर यहाँ से भी हम ए डी का मान निकालें, जैसे हमने पिछले टॉपिक में निकाला था उसी तरह से यहाँ पर ए डी का मान निकालें तो दो को इधर पक्षांतर करेंगे, इधर आके वन अपॉइंट टू हो जाएगा, तो one upon two v square minus U square इस तरह से हो जाएगा। तो A D equal to one upon two v square minus U square ऐसा होगा। अब यहाँ पर आप देखो, जब हम ए डी का वैल्यू निकाल लेंगे तो उसके बाद हम निकालेंगे किया गया कार्य। जैसे हमने इसके प्रीवियस टॉपिक में यहाँ पर आपने देखा कि जैसे ही हम ए डी का वैल्यू निकाले थे तो ए डी का वैल्यू के बाद हमने किया गया कार्य निकाला और ए डी के मान को वहाँ पर पुटअप कर दिया, ए डी के मान को वहाँ पर हमने भर दिया। तो उसी प्रकार से हम क्या करेंगे, ए डी के मान को यहाँ पर भी उसमें पुटअप करेंगे। तो क्या निकालेंगे, इसलिए पिंड पर किया गया कार्य, इसलिए पिंड पर किया गया कार्य, तो पिंड पर किया गया कार्य जिसको हम W लिखते हैं, तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, F इंटू डी होगा। That implies that implies W equal to F को लिख सकते हैं हम M into A into D, ये लिखेंगे। दैट इंप्लाइज आगे इसको और सॉल्व किया जाए तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, M, और AD का वैल्यू हम पुटअप कर दें तो AD का वैल्यू है one upon two V square minus U square, ये one upon two V square minus U square. अब m और वन अपॉइंट टू का अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो दैट इंप्लाइज यहाँ पर जो हमारा किया गया कार्य W होगा उसको हम क्या लिख सकते हैं, one upon two M V square minus One upon two M U square. इस प्रकार से देखो ये जो समीकरण है यह कार्य ऊर्जा प्रमेय कहलाता है, क्योंकि हमारे द्वारा जो किया गया कार्य है, पिंड में हमने जो कार्य किया वो उसके गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। ठीक है, डेल के अपन इसको कह सकते हैं, मतलब देयरफॉर इसको हम चाहें तो इस प्रकार से सांकेतिक भाषा में लिख सकते हैं, W इक्वल टू अपन क्या लिख सकते हैं, del K, del K for kinetic energy, W equal to del K मतलब काइनेटिक एनर्जी में चेंज, डेल के का मतलब काइनेटिक एनर्जी में चेंज, ये कहलाता है कार्य ऊर्जा प्रमेय। तो W equal to one upon two M V square minus one upon two M U square किया गया कार्य ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, यही कहलाता है वर्क एनर्जी थ्योरम, कार्य ऊर्जा प्रमेय। ओके, एनी प्रॉब्लम? यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? नोट्स आप लोग साथ में बनाओ, नोट्स आपको मिलेगा जब भी मिलना होगा मिल जाएगा, लेकिन आप लोग साथ में नोट्स बनाओ। चलिए नेक्स्ट टॉपिक, अब हमारा अगला टॉपिक है संवेग और गतिज ऊर्जा में संबंध, relation between momentum and kinetic energy. ये सब छोटे छोटे टॉपिक हैं और ये सब टॉपिक आपको डेरिवेशन और इसका पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना है। ये सब छोटे छोटे टॉपिक से ही आप चैप्टर बनेगा, बड़ा चैप्टर है, सबको ध्यान से समझना है। संवेग और गतिज ऊर्जा में संबंध, ये एक ऐसा रिलेशन है, यदि आपको यदि आपको याद होगा तो मैं बहुत पहले संवेग पढ़ाते समय आपको बताया था कि आगे आने वाले चैप्टर में हम संवेग और गतिज ऊर्जा में संबंध पढ़ेंगे और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इससे मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछा गया है। मैं भी जब क्वेश्चन के लास्ट में, चैप्टर के लास्ट में जब आपको न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो निश्चित रूप से मैं आपको इस पर बेस्ड क्वेश्चन कराऊंगा कि गतिज ऊर्जा और संवेग में क्या संबंध संबंध होता है। ठीक है, तो गतिज ऊर्जा में संबंध क्या है ये हम देखते हैं। चलिए, तो संवेग और गतिज ऊर्जा में क्या संबंध है, देखो इस रिलेशन को बनाने के लिए सबसे पहले हम निकाल लेते हैं किसी पिंड का संवेग। मान लो हम किसी पिंड का संवेग निकालें तो संवेग का हमको फार्मूला पता है, संवेग को हम प्रदर्शित करते हैं किससे, P से, और P इक्वल टू होता है m into V. That implies यहाँ से हम इसको सॉल्व करके V का वैल्यू निकाल लेते हैं तो V इक्वल टू क्या हो जाएगा, P upon M। इस तरह से हम V का वैल्यू निकाल लेते हैं P upon M।
अब इसको हम एडजस्ट करते हैं काइनेटिक एनर्जी के साथ में। काइनेटिक एनर्जी के साथ में एडजस्ट करेंगे तो क्या होगा, चूंकि अब हमको पता है कि काइनेटिक एनर्जी, जिसको मैं ई ही कह देता हूँ, खाली ई से मैं संकेत कर दिया, ई फॉर एनर्जी, या फिर हम ई के नीचे में छोटा सा के लिख सकते हैं। ऐसा लिखने का मतलब होता है काइनेटिक एनर्जी, ई के। खाली ई लिखना भी चलेगा, लेकिन ई के लिखने से बात ज़्यादा स्पष्ट हो जाता है, K for kinetic, E for energy. तो जनरली हम क्या करते हैं, ई के इस प्रकार से लिखते हैं, ठीक है। तो ये ई के हो गया, और ई के का वैल्यू हमको मालूम है, ये होता है one upon two M V square. इस प्रकार से ई के one upon two M V square के बराबर होगा। दैट इम्प्लाइज, इसको हम आगे सॉल्व करें तो ये हो जाएगा E K equal to one upon two M, और वी का वैल्यू है यहाँ से ला के पुट कर दो, जो हमने निकाला है पी अपॉन एम। तो यहाँ पर हम पी अपॉन एम और इसका कर देते हैं स्क्वायर। दैट इम्प्लाइज आगे इसको यदि सॉल्व किया जाए तो ई के, ई के इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन टू, और एक एम यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो एम का स्क्वायर है, एक एम इसके साथ कट जाएगा, तो क्या मिल जाएगा अपने को, पी स्क्वायर अपॉन एम मिलेगा। अब इसको आगे ट्रांसफर कर दिया जाए तो दैट इम्प्लाइज इसको हम लिख सकते हैं P square equal to two का इसके साथ गुणा हो जाएगा, तो टू एम और ई या ई के ऐसा होगा। अब दोनों साइड के यदि हम रूट ले लें, यहाँ पर हम दोनों साइड का रूट ले लें, तो दोनों साइड का रूट लेने से किस तरह का रिलेशन बनेगा देखो। देयरफॉर अब हम रिलेशन को क्या कह सकते हैं, therefore P equal to, therefore P equal to हो जाएगा under root of two M E K. ये तो ये काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में रिलेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट संबंध है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण संबंध है। इस संबंध को आपको अच्छे से तैयार करके रखना है, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल्स पूछा जाता है। नीट जैसे एग्जाम में भी इसमें से कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। न्यूमेरिकल्स कराते समय इस पर बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा। ओके, इसको हम दूसरे रूप में लिखना चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं। यहाँ से यदि हम काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में लिखना चाहें इसको, तो जैसे अभी हमने P के फॉर्म में लिखा है, यदि हम इसको काइनेटिक एनर्जी के रूप में लिखना चाहें तो यहाँ पर भी रिलेशन लिखा हुआ है, ऐसा भी लिख सकते हो, E K equal to one point two P square upon M. लेकिन जनरली हम इसको इस फॉर्म में याद रखते हैं। अब यहाँ पर मैं कुछ कंडीशन आपको बता रहा हूँ, स्पेशल केस, ये स्पेशल केस ध्यान में रखना। P equal to root of two M E K, Special condition generally competitive exam में क्वेश्चन वगैरह बनाने में काम आता है। अभी हमने देखा है कि चूंकि P इक्वल टू होता है रूट ऑफ टू एम और ई के। अब यहाँ पर हम ये देखें कि ये दोनों कांस्टेंट होता है, m और k ऑलवेज कांस्टेंट होता है, टू और m, सॉरी टू और m ऑलवेज कांस्टेंट होता है। टू तो ऑलरेडी कांस्टेंट है ही, और m क्या है, पिंड का द्रव्यमान है। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि किसी भी पिंड का द्रव्यमान हमेशा क्या होता है, नियत होता है, नियतांक होता है। तो यहाँ पर टू एम को हम क्या मान लेते हैं, नियत मान लें। यदि इसको हम कांस्टेंट मान लें तो देयरफॉर यहाँ पर हमारा जो रिलेशन है वह P proportional to under root of E K हो जाएगा। P proportional to under root of E K हो जाएगा। देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं P square proportional to E K, ऐसा लिखा जा सकता है। और इस रिलेशन को therefore P one square upon P two square equal to E K one या ई के वन अपान क्या लिख सकते हैं, ई के टू लिख सकते हैं। ये रिलेशन को आप ध्यान रखना। तो इस संबंध की सहायता से हम बहुत से न्यूमेरिकल्स, तुलनात्मक जो क्वेश्चन होते हैं, ये हम बनाते हैं इस संबंध की सहायता से। ये आपको बहुत काम आने वाला है। P one square upon P two square equal to E K one upon E K two. तो यहाँ पर गतिज ऊर्जा और संवेग का तुलना किया जा सकता है। इस फार्मूला की सहायता से हम गतिज ऊर्जा और संवेग का तुलना कर सकते हैं, इसका कंपेयर कर सकते हैं। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। और चाहें तो इस संबंध को इस प्रकार भी हम लिख सकते हैं। देखो, चाहे तो हम इस संबंध को कैसा लिख लें, मान लो आप यहीं से लिखना चाहो, यहाँ से, ठीक है, तो मतलब एक ही है, E K one upon E K two, P one upon P two equal to, सीधा पी वन मतलब एक ही है, P one upon P two equal to होता है root of E one upon E two, ऐसा भी कह सकते हो, मतलब एक ही है, रूट लेने पर ऐसा लिख सकते हैं। तो संवेग का जो अनुपात होता है, संवेग का जो अनुपात होता है वह उसके गतिज ऊर्जा के रूट के, अंडर रूट के अनुपात के बराबर होता है। ओके, तो कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी को, यहां तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम? ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम ये आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हो। ऊर्जा संरक्षण के नियम आप बहुत लोअर क्लास से बचपन से पढ़ते जा रहे हो कि ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती ना तो नष्ट की जा सकती, केवल उसके रूप को बदला जा सकता है। That means energy never can be created not destroyed, only its form will be change.
ऊर्जा न तो उत्पन्न होता न तो नष्ट होता, सिर्फ उसके फॉर्म को हम चेंज कर सकते हैं। और मैंने क्लास के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि पूरे यूनिवर्स में जो कुछ भी आप देख रहे हो, पूरे यूनिवर्स में आप जो कुछ भी देख रहे हो वह सिर्फ ऊर्जा का स्थानांतरण या रूपांतरण है। ऊर्जा का एक, एक रूप किसी दूसरे रूप में परिवर्तित हो रहा है। फाइनली पूरे हमारे ब्रह्मांड का एनर्जी कांस्टेंट है, मात्रा नियत है, बस जो कुछ भी आप देख रहे हो वह एक रूप से दूसरे रूप में बदल रहा है। इस तरह से एक साइकिल चल रहा है, एक चक्र चल रहा है, लेकिन कुल ऊर्जा का मान हमेशा नियत होता है। इसी को हम कहते हैं ऊर्जा संरक्षण का नियम। ऊर्जा न तो उत्पन्न की जा सकती और न ही नष्ट की जा सकती, केवल इसका रूप बदला जा सकता है। ये हमने स्टेटमेंट भी यहाँ पर बोर्ड में लिखा हुआ है। ऊर्जा न तो उत्पन्न की जा सकती और न ही नष्ट की जा सकती, न तो उत्पन्न और न ही नष्ट की जा सकती। केवल एक प्रकार की ऊर्जा का दूसरे प्रकार की ऊर्जा में रूपांतरण होता है, यही कहलाता है ऊर्जा संरक्षण का नियम। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, या तो आपको पहले से पता है, ये, ये बात आपको पहले से पता है कि ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या होता है। ओके, वॉइस नहीं आ रही है क्यों? वॉइस प्रॉब्लम है क्या? आ रही है ना? कुछ लोग लिख रहे हो कि आवाज़ नहीं आ रही है, आप लोग हमें कंफ्यूजन में डाल देते हो। हम्म, आप लोग हमें कंफ्यूजन में डाल देते हो। आ तो रही है आवाज़ भी, हम भी यहाँ से चेक करके देख लिए आवाज़ आ रही है। जिनको आवाज़ नहीं आ रही है, जिनको वॉइस का प्रॉब्लम है, वो अपना डिवाइस चेक करें, है ना। तो ये ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत हुआ। अब हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है जिसमें हम प्रूफ करेंगे कि ये जो ऊर्जा संरक्षण का नियम है वो सत्य है। अभी तक आप लोअर क्लास में केवल ये पढ़ते थे कि ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जाती ना नष्ट की जाती, केवल उसका रूप बदलता है। अब हमको उसको यहाँ पर प्रूफ भी करना है और इसको प्रूफ करने के लिए हमारे सामने जो एक एग्जाम्पल है वो है स्वतंत्रता पूर्वक गिरते हुए पिंड की यांत्रिक ऊर्जा का संरक्षण। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जनरली स्कूल में एग्जाम में टीचर्स पूछते हैं, चार नंबर पाँच नंबर का तक पूछने लायक टॉपिक है। और यहाँ पर हमको प्रूफ करना है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत को कि कोई पिंड यदि स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहा हो तो उसका यांत्रिक ऊर्जा, मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया यांत्रिक ऊर्जा का मतलब होता है काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी।
ठीक है, गतिज ऊर्जा और स्थिर ऊर्जा दोनों को हम क्या कहते हैं, यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। तो ये जो मैकेनिकल एनर्जी है उसका मान नियत होता है यदि पिंड क्या हो, स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिरे। तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं स्वतंत्रता पूर्वक गिरते हुए पिंड का किस तरह का सिचुएशन होता है। पहले मैं एक प्रॉपर फिगर बना दूं। मान लो कोई ये क्षैतिज सतह है और यहाँ पर हम किसी पिंड को, ये कोई पिंड है और ये पिंड स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहा है। इसका मैं दो तीन कंडीशन यहाँ पर बना रहा हूँ इस तरह से। ये थ्री सिचुएशन आप देख रहे हो, ये थ्री सिचुएशन किस तरह से है, इस तरह से ये पिंड ए पोजीशन से गिर रहा है। मान लो हम इस पिंड को, ये ए पोजीशन है, ये बी पोजीशन है और ये सी पोजीशन है। यहाँ से इसका प्रारंभिक वेग सपोज जीरो है, मतलब अभी ये स्थिर है। इसके बाद क्या करता है, यह पिंड जब यहाँ से गिरता है तो यहाँ पर पहुँचता है, तो यहाँ पर इसका वेग सपोज v हो जाता है और यहाँ से यहाँ तक यह सपोज x दूरी तय करके यहाँ पर पहुँचता है। मान लो पूरे पिंड का जो क्षैतिज से ऊंचाई है वो सपोज स्मॉल एच है, तो ये जो बची हुई दूरी है, ये जो बची हुई दूरी है, ये दूरी हो जाएगा h माइनस एक्स, ये दूरी हो जाएगा h माइनस एक्स, मतलब कहाँ से कहाँ तक, b से लेके c तक की दूरी h माइनस एक्स हो जाएगा और नीचे वो धरातल पर वापस गिर जाएगा। ये सिचुएशन को आप सबसे पहले समझो। इस चित्र में, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना, ध्यान से सुनना। इस चित्र में क्या बताया गया है कि ए पोजीशन पर पृथ्वी सतह से h ऊंचाई पर, पृथ्वी सतह से h ऊंचाई पर ए पोजीशन पर एक पिंड को रखा गया है। अभी उसको स्थिर अवस्था में रखा गया है। जैसे ही हम उसको यहाँ से छोड़ते हैं, तो पिंड को यहाँ से छोड़ते हैं तो मान लो वह x दूरी तय करके B पर पहुंचता है और यहाँ पर हमने उसके वेलोसिटी को v माना है। इसके बाद फिर वो B से C तक जो आता है, तो C तक वो दूरी जो तय करता है वो ये दूरी x है, तो ये दूरी क्या हो जाएगा h माइनस एक्स। अब हम तीनों कंडीशन पर, वैसे तो यहाँ पर हम बहुत से कंडीशन ले सकते हैं, लेकिन इतने सारे कंडीशन लेने का जरूरत नहीं है। हमने तीन कंडीशन ले लिया ए बी सी, और तीनों पोजीशन पर हम क्या करते हैं, इसकी ऊर्जा की गणना करते हैं। तीनों पोजीशन पर हम इसकी ऊर्जा की गणना करते हैं कि तीनों पोजीशन पर इसका ऊर्जा क्या होता है, ये कैलकुलेट करते हैं। ओके, चलिए तो कैलकुलेशन स्टार्ट करें।
एक एक पॉइंट पर बारी बारी हम कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले करते हैं ए पर, स्थिति ए पर, पोजीशन ए पर बात करें हम। जब यह ए पोजीशन पर होता है तो वहां पर हम उसके दोनों ऊर्जा का मान निकालें, ठीक है। चलिए तो ए पर हम निकाल लेते हैं स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। मैं सांकेतिक रूप से लिख रहा हूं पीई, मैं आपको समझाया था कि पी मतलब पोटेंशियल। चलिए बताइए बिंदु ए पर या स्थिति ए पर स्थितिज ऊर्जा कितना होगा? चलिए बताइए आप लोग, मैं चैट चैट में लिखिए, मैं पढ़ रहा हूं कि बाकी आप सब समझ चुके हो। बिंदु ए पर पिंड पर स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी? राजकुमार तिवारी, सुधांशु, अफन, क्या लिखा है, अवनीश, वेरी गुड। यहां पर स्थितिज ऊर्जा कितना होगा? एमजीएच होगा। क्यों होगा? क्योंकि पृथ्वी की सतह से, यह पृथ्वी सतह है और पृथ्वी सतह से इसकी ऊंचाई को हमने क्या लिया है, एच लिया है। तो स्थिति ए पर उसमें स्थितिज ऊर्जा का मान कितना हो जाएगा? एमजीएच हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं यहां पर काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी का मान कितना होगा? बिंदु ए पर गतिज ऊर्जा का मान कितना होगा बताइए। बिंदु ए पर गतिज ऊर्जा का मान कितना होगा? निकेता, अवनीश, खुशी, सोमेंद्र कुमार, सोनी यादव, वेरी गुड। क्या होगा? जीरो होगा। जीरो क्यों होगा? यहां पर मैंने लिखा है इसका प्रारंभिक वेग शून्य है। कहने का मतलब स्थिति ए पर इस तरह से पिंड को भी पकड़ के रखा गया है, छोड़ा नहीं गया है। ए पोजीशन पर पिंड को पकड़ के रखे हैं, रेस्ट में है, तो रेस्ट बॉडी का काइनेटिक एनर्जी क्या होगा? जीरो होगा। क्लियर? तो वहां पर उसकी गतिज ऊर्जा का मान कितना होगा? शून्य होगा।
इसलिए यदि हम यहाँ पर टोटल एनर्जी निकालें, टी ई का मतलब टोटल एनर्जी बराबर क्या होगा, potential energy plus kinetic energy. मतलब हम स्थिति ए पर कुल ऊर्जा निकालें तो बराबर हो जाएगा M G H plus zero, मतलब हो जाएगा ये एम जी एच। ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट। इस प्रकार से हमने स्थिति ए पर कुल ऊर्जा निकाल लिया जो कि एम जी एच के बराबर है। अब हम निकालते हैं स्थिति बी पर। सेकंड पॉइंट, स्थिति बी पर, पोजीशन बी पर हम बात करें और यहाँ पर भी हम सबसे पहले निकाल लेते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी पीई बराबर कितना होगा बताइए। अब हम बी पोजीशन की बात कर रहे हैं, अब आप अपने आप को इस पोजीशन पर फोकस करिए, बी पोजीशन पर। तो बी पोजीशन पर क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी का मान बी पोजीशन पर कितना होगा बताइए, बताइए। सब पता है आप लोग को, आप लोग को एक्सप्लेन करना है, सब चीज फिगर में क्लियर है, बताइए। पूनम एम जी एच ही होगा। अच्छा, राजकुमार तिवारी एम जी एम भी लिखा है आपने, हाँ ठीक, अब सुधार लिया राजकुमार, वेरी गुड। ये होगा M G under bracket H minus X. क्यों होगा? क्योंकि अब इसकी जमीन की सतह से ऊंचाई कितना बचा, एच माइनस एक्स बचा। ये हाइट है ग्राउंड सरफेस से, तो जो ऊंचाई लेते हैं हम जब स्थितिज ऊर्जा निकालते हैं तो यहाँ पर जो ऊंचाई लेते हैं वह सतह से ऊंचाई लेते हैं, तो सतह से इसकी ऊंचाई कितना होगा, एच माइनस एक्स होगा, इसलिए ये हो जाएगा M G H minus X. तो पोटेंशियल एनर्जी का मान यहाँ पर एम जी एक्स हो जाएगा। अब काइनेटिक एनर्जी निकालना है, उसको ध्यान से समझना। तो जब पिंड यहाँ से लगातार गिरते हुए नीचे की ओर आएगा तो जब यहाँ पर पहुंचेगा, इसका वेग को हमने भी लिया है, इसका वेग हमने भी लिया है।
तो वहां पर पिंड रुक नहीं रहा है, वो कंटिन्यूअस मोशन कंडीशन में है, कंटिन्यूअस गतिशील अवस्था में है। तो जब वह बी पर पहुंचेगा तो उसका वेग कितना होगा, मतलब यहां पर हमको क्या करना है, u इसका प्रारंभिक वेग है और v इसका अंतिम वेग है और उसने x दूरी तय किया, तो यहां पर हमको b पोजीशन पर वेग निकालना है। जब तक हम b पोजीशन पर वेग नहीं निकाल पाएंगे तब तक, जब तक हम b पोजीशन पर वेग नहीं निकाल पाएंगे तब तक हम गतिज ऊर्जा नहीं निकाल सकते। इसलिए सबसे पहले हम निकाल लेते हैं गति के तृतीय समीकरण से। गति के तृतीय समीकरण से ध्यान से समझना, यदि हम यहाँ पर गति का तृतीय समीकरण v square equal to U square plus two A S लगा दें तो अंतिम वेग हम v ले हैं, v स्क्वायर, प्रारंभिक वेग शून्य है और ये टू त्वरण गुरुत्वीय त्वरण है, और कितनी दूरी तय करके पिंड यहाँ से यहाँ तक पहुँचेगा, ए से बी तक पहुँचने में वह x दूरी तय कर रहा है, तो हो जाएगा टू जी एक्स। इस तरह से यहाँ पर v स्क्वायर का जो मान होगा वह हो जाएगा टू जी एक्स, ये v स्क्वायर का मान हो गया। अब जब हम v स्क्वायर का मान निकाल लेंगे तो वहाँ पर हम गतिज ऊर्जा भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए अब यहाँ पर निकाल लेंगे हम काइनेटिक एनर्जी। जब यहाँ पर हम काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे तो गतिज ऊर्जा का मान होगा one upon two M V square और that equal one upon two M, और we square का मान हमने ऊपर निकाला है टू जी एक्स, तो हो जाएगा two G X that equal, यहाँ से टू टू कटेगा और मिल जाएगा एम जी एक्स। तो काइनेटिक एनर्जी का मान हो जाएगा एम जी एक्स। अब यहाँ से देखो, ध्यान से समझना, यहाँ पर हमने पोटेंशियल एनर्जी निकाला है इतना और काइनेटिक एनर्जी निकाला है इतना, तो इन दोनों की सहायता से हम टोटल एनर्जी निकालेंगे। टोटल एनर्जी मतलब potential energy plus kinetic energy, ठीक है। चलिए तो अब आगे हम निकालते हैं टोटल एनर्जी। तो टोटल एनर्जी कितना हो जाएगा, देखो total energy equal potential energy plus kinetic energy, potential energy plus kinetic energy that equal potential energy का मान हमने कितना निकाला हुआ है, देखो पोटेंशियल एनर्जी का मान निकाला है M G under bracket H minus X, M G under bracket H minus X, ये हो जाएगा M G H minus X और प्लस काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा एम जी एक्स जो निकाला है, दैट इक्वल आगे इसको हम सॉल्व करें तो M G H minus M G X और प्लस हो जाएगा एम जी एक्स, दोनों M G X M G X cut जाएंगे तो मिल जाएगा एम जी एच। इस तरह से टोटल एनर्जी का जो मान होगा बिंदु बी पर वह भी एम जी एच होगा। तो बिंदु बी पर हमने टोटल एनर्जी निकाल लिया, बिंदु ए पर भी टोटल एनर्जी निकाल लिया और बिंदु बी पर भी टोटल एनर्जी निकाल लिया। अब हम कैलकुलेशन करेंगे कहाँ पर, बिंदु सी पर।
तीसरा हमारा कैलकुलेशन है बिंदु सी पर। पीछे आप देखो ये बिंदु सी है, यहां पर अब हम निकालेंगे टोटल एनर्जी। तो जैसे हमने अभी सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी निकाला, फिर काइनेटिक एनर्जी निकाला, उसी तरह से वहां पर भी पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे और काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे। ठीक है, यहां तक आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। ओके, अब हम देखें बिंदु सी पर, बिंदु सी पर, तो बिंदु सी पर निकाल लेते हैं सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी। बताओ भाई बिंदु सी पर पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा? यह बिंदु सी है, इस बिंदु सी पर स्थितिज ऊर्जा का मान कितना होगा बताइए। सुधांशु, निकेता, कल्याणी, अवनीश, वेरी गुड। कितना होगा? जीरो। यहां पर पोटेंशियल एनर्जी का मान जीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि अब वह जमीन पर आ गया, सतह पर आ गया, और जब वह पृथ्वी के सतह पर आ जाएगा तो पृथ्वी के सतह पर आने पर, पृथ्वी की सतह में आने पर उसका पृथ्वी सतह से ऊंचाई क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। पृथ्वी सतह से ऊंचाई जीरो होने के कारण अब उसका स्थितिज ऊर्जा शून्य हो जाएगा। अब यहां पर देखो हम काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, तो काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए सबसे पहले वहां वे, वेग निकालना पड़ेगा। तो गति के तृतीय समीकरण से यदि हम वहां पर गति का तृतीय समीकरण अप्लाई कर दें तो गति के तृतीय समीकरण को पुनः लगाते हैं, v square equal to U square plus two A S. ये यदि हम लगा दें तो वहां पर अंतिम वेग we square और प्रारंभिक वेग हम शुरू से लेंगे जीरो प्लस टू जी। अब वह एच ऊंचाई नीचे गिर के आ गया। यहाँ फिगर में देखो, यहाँ प्रारंभिक वेग शून्य है और यहाँ से गिरते हुए ये नीचे तक आ गया, मतलब उसने एच ऊंचाई तय कर लिया, तो उसके द्वारा चली गई दूरी कितना हो जाएगा? एच हो जाएगा। देयरफॉर यहाँ से v square equal to two G H होगा। अब यहाँ से हम काइनेटिक एनर्जी निकाल लेंगे। Therefore kinetic energy equal to one upon two M V square that equal to one upon two M V square का मान कितना है, टू जी एच होगा, और यहाँ से टू टू कटेगा तो ये मिल जाएगा हमको एम जी एच। इस प्रकार से यहाँ से देखो ये हमने निकाल लिया पोटेंशियल एनर्जी को जीरो और काइनेटिक एनर्जी को एम जी एच निकाल लिया। इस तरह से अब हम क्या करेंगे, टोटल एनर्जी निकालेंगे। चलिए तो अब इस बेस पर हम टोटल एनर्जी निकालें तो वो कितना हो जाएगा, देखो दोनों के योग के बराबर होगा। अब हम निकालें total energy, therefore total energy equal potential energy plus kinetic energy. Potential energy zero है, काइनेटिक एनर्जी एम जी एच है, तो कितना हो जाएगा ये एम जी एच हो जाएगा। That equal ये हो गया M G H, relation number three. अब यहाँ पर आप देखो कि बिंदु ए पर, सुनो ध्यान से, अब इधर कंक्लूजन आप ध्यान से सुनो, स्थिति ए पर जो टोटल एनर्जी है वह एम जी एच है, स्थिति बी पर, स्थिति बी पर टोटल एनर्जी एम जी एच है, और स्थिति सी पर, बिंदु सी पर या स्थिति सी पर भी टोटल एनर्जी एम जी एच है। तो एक, दो तथा तीन से क्लियर है कि तीनों जगह ऊर्जा का मान सेम है। तो लास्ट में हम लिखेंगे चूंकि फर्स्ट, सेकंड तथा थर्ड से स्पष्ट है कि, फर्स्ट, सेकंड तथा थर्ड से स्पष्ट है कि प्रत्येक बिंदु पर, कि प्रत्येक बिंदु पर कुल ऊर्जा, ठीक है, टोटल एनर्जी का जो मान है वह क्या है, एम जी एच है, टोटल एनर्जी एम जी एच है। अतः ऊर्जा का मान क्या होता है, संरक्षित होता है। कहने का मतलब जब कोई पिंड स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिरता है तो उसके रास्ते में किसी भी बिंदु पर आप कुल ऊर्जा निकालोगे तो उसका मान हमेशा एम जी एच ही आएगा, मतलब उसका मान हमेशा क्या होगा, नियत होगा। तो एक्चुअल में यहाँ पर होता क्या है कि जैसे जैसे पिंड नीचे आते जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है और स्थितिज ऊर्जा घटती जाती है। तो जो गतिज ऊर्जा बढ़, जो स्थितिज ऊर्जा घटती है वही गतिज ऊर्जा के रूप में रूपांतरित होता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है, सत्य है, या ऊर्जा संरक्षण नियम क्या की पुष्टि होती है। इस प्रकार से बात क्लियर हो जाता है कि ऊर्जा संरक्षण का जो सिद्धांत है वह परफेक्ट है, सही है।
ओके, तो ये कहलाता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको आपको अच्छे से तैयार करना है। यदि इस क्वेश्चन को आपको परीक्षा में इस प्रकार से पूछा जाए कि ऊर्जा संरक्षण का नियम किसे कहते हैं, स्पष्ट कीजिए कि स्वतंत्रता पूर्वक गिरते हुए पिंड के प्रत्येक बिंदु पर ऊर्जा नियत होती है या स्वतंत्रता पूर्वक गिरता हुआ पिंड ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है, तो आपको ये कंप्लीट लिखना पड़ेगा। ओके, चलिए एक बार इसको आप लिख लीजिए। और एक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हो गया। अब हम देखते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम का एक ग्राफी निरूपण देखते हैं, स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा ग्राफ। देखो ये जो स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा ग्राफ है, एक्चुअल में ये टॉपिक को मैं आपको जब सरल लोलक पढ़ाऊंगा, मतलब दोलन पढ़ाऊंगा, जब इलेवेंथ क्लास के सिलेबस के लास्ट में हम दोलन या तरंग पढ़ेंगे तो उस चैप्टर में इसको सिंपल पेंडुलम की सहायता से बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा उसका ग्राफ एक्सप्लेन कर देता हूँ, बाकी ये आपको ढंग से समझ में आएगा उस चैप्टर में। अभी से आप ध्यान में रखना कि जब आपको मैं दोलन और तरंग वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर जो हम सरल लोलक पढ़ेंगे, तो सरल लोलक जो सिंपल पेंडुलम है जब दोलन करता है तो हर स्थिति पर उसका ऊर्जा का मान नियत होता है, वहाँ पर हम उसको और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पर तो बस मैं आपको सामान्य रूप से बता दूं कि ये ग्राफ किस तरह से बनता है। काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में ग्राफ ड्रा किया जाए तो किस प्रकार का ग्राफ बनता है, इसको आप ध्यान रखना। इस तरह का ग्राफ हमको प्राप्त होता है जब हम काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में हम ग्राफ ड्रा करते हैं। यहाँ पर देखो ये जो ब्लू कलर का लाइन आप देख रहे हो, यह मान लो काइनेटिक एनर्जी है, तो ये जो आप येलो कलर का लाइन देख रहे हो यह क्या है, पोटेंशियल एनर्जी है। और इस ग्राफ से यह स्पष्ट होता है कि देखो जब यह जीरो होता है, जब काइनेटिक एनर्जी जीरो होता है, ये जीरो है मान लो, और यहाँ पर ये कुल ऊर्जा है, माने यहाँ पर ये टोटल एनर्जी है ई।
तो यहाँ पर आप देखो कि जब काइनेटिक एनर्जी घटते घटते, जब काइनेटिक एनर्जी घटता है तो उस कंडीशन में पोटेंशियल एनर्जी बढ़ता है। देखो ये बढ़ते जा रहा है, काइनेटिक एनर्जी जैसे जैसे घटता है पोटेंशियल एनर्जी का मान बढ़ता है, और जब काइनेटिक एनर्जी का मान घटते घटते शून्य हो जाता है तो पोटेंशियल एनर्जी का जो वैल्यू होता है वह बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम हो जाता है। वह इस तरह से देखो बढ़ते बढ़ते ये मैक्सिमम हो जाता है। अब इसके बाद जब ये घटता है, जब ये घटता है तो यहाँ से देखो काइनेटिक एनर्जी यहाँ से पुनः बढ़ना स्टार्ट होता है और यहाँ पर ये मैक्सिमम हो जाता है। तो यहाँ पर जब ये जीरो होता है तो ये मैक्सिमम हो जाता है। ये काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में ग्राफ होता है। बाकी रीडिंग के सहित ये ग्राफ कैसे आया, ये विथ रीडिंग हम इसको दोलन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। दोलन वाले चैप्टर में जब हम आपको सरल लोलक पढ़ाएंगे तो इस टॉपिक को दोबारा पढ़ाएंगे अच्छे से। यहाँ पर तो मैं सिर्फ काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ आपको बता दिया। ये ग्राफ आपको याद रहना चाहिए कि जब वो टॉपिक हम पढ़ेंगे तो पुनः इसको पढ़ेंगे, ठीक है। इंग्लिश में बोला जाता है कोलिजन। सामान्य रूप से यदि हम बोलचाल की भाषा में बोलें तो संघट का मतलब होता है टकराना। संघट का मतलब होता है टकराना। जब दो चीज आपस में टकराते हैं उसको हम साइंटिफिक लैंग्वेज में संघट होना बोलते हैं, इंग्लिश में कोलिजन बोलते हैं। तो यहाँ पर हमको टक्कर से संबंधित, संघट से संबंधित पूरे अलग-अलग कंडीशन पर, सिचुएशन पर बात करना है। बड़ा टॉपिक है। संघट के दो प्रकार होते हैं, इस प्रकार आज नेक्स्ट टाइम में हम दूसरा प्रकार को पढ़ेंगे। तो संघट का सामान्य अर्थ क्या बताया मैंने आपको, टकराना। दो पिंड का, दो वस्तुओं का आपस में टकराना संघट कहलाता है। और इसके बाद हम देखें संघट के प्रकार, तो संघट के दो प्रकार होते हैं। संघट के प्रकार हम देखें तो संघट के दो प्रकार होते हैं। पहला प्रकार कहलाता है प्रत्यास्थ संघट, प्रत्यास्थ संघट, इलास्टिक कोलिजन, इलास्टिक कोलिजन ये कहलाता है प्रत्यास्थ टक्कर। और दूसरा है अप्रत्यास्थ टक्कर, अप्रत्यास्थ संघट, इन इलास्टिक कोलिजन, Inelastic collision. दो तरह के टक्कर होते हैं, प्रत्यास्थ संघट और अप्रत्यास्थ संघट। देखो, प्रत्यास्थ संघट किसे कहा जाता है और फिर हम देखेंगे अप्रत्यास्थ संघट किसे कहा जाता है। तो पिंड के टकराने के नेचर के हिसाब से, उनकी प्रकृति के हिसाब से संघट को दो पार्ट में बांटा गया, प्रत्यास्थ और अप्रत्यास्थ। प्रत्यास्थ संघट का मतलब होता है ऐसा संघट जिसमें टक्कर के पूर्व तथा टक्कर के पश्चात उसका संवेग, पिंड का संवेग तथा गतिज ऊर्जा, पिंड का संवेग तथा उसकी गतिज ऊर्जा, ये दोनों क्या होता है, नियत होता है, मतलब संरक्षित होता है, नहीं बदलता। तब हम उसे क्या कहते हैं, प्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। तो प्रत्यास्थ टक्कर का परिभाषा क्या हो गया, यदि टकराने के पूर्व तथा टकराने के पश्चात, यदि टकराने के पूर्व तथा टकराने के पश्चात दोनों कंडीशन में पिंड का संवेग और उसकी गतिज ऊर्जा, पिंड का संवेग और उसकी गतिज ऊर्जा दोनों नियत रहे या न बदले, तब हम उस प्रकार के टक्कर को क्या कहते हैं, प्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं या इलास्टिक कोलिजन कहते हैं। इसके बाद हम देखें अप्रत्यास्थ टक्कर। तो ऐसा टक्कर जिसमें संघट के पूर्व तथा संघट के पश्चात उसका संवेग तो नियत होता है, संवेग नियत होता है, किंतु उसकी गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा क्या होती है, परिवर्तित हो जाती है। इसको हम क्या कहते हैं, अप्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। मतलब टक्कर के पूर्व और टक्कर के पश्चात संवेग तो नियत रहेगा, संवेग के मान में परिवर्तन नहीं होता, लेकिन टक्कर के पूर्व और टक्कर के पश्चात उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाए, बदल जाए, परिवर्तित हो जाए, तब हम इस प्रकार के टक्कर को क्या कहते हैं, अप्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। तो अप्रत्यास्थ टक्कर में संवेग नियत होता है किंतु गतिज ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, अब हम देखें, सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रत्यास्थ संघट। आज के क्लास में हम पढ़ेंगे प्रत्यास्थ संघट मतलब इलास्टिक कोलिजन। ठीक है, आज के क्लास में हम पढ़ेंगे सबसे पहले प्रत्यास्थ संघट इलास्टिक कोलिजन। चलिए तो स्टार्ट करें हम पहला प्रत्यास्थ टक्कर।
तो प्रत्यास्थ टक्कर में ये एक छोटा सा फिगर हम बनाते हैं और इस बेस पर फिर आपको समझाते हैं। मान लो ये एक पिंड है, दूसरा पिंड, पहला पिंड दूसरे पिंड को टक्कर मारा और टकराने के बाद दोनों फिर पुनः अलग-अलग हो गए। यहाँ पर किस तरह का सिचुएशन है, ये पिंड इस दिशा में गतिशील है, ये इस दिशा में गतिशील, दोनों फिर ये मान लेते हैं कि मान लो पहले पिंड का द्रव्यमान, ये पिंड ए है, ये पिंड बी है, टकराने के बाद ये पिंड ए है, ये पिंड बी है, इसका वेग मान लो you one है, इसका वेग मान लो you to है, और यहाँ पर you one क्या है, ग्रेटर देन है you to से, तभी ये पीछे से उसको टक्कर मारेगा। ये पीछे जो पिंड देख रहे हो ए, उसका वेग ये सामने वाले पिंड से ज़्यादा है, तो पीछे से जाके उसको टक्कर मारेगा और टक्कर मारने के बाद, टक्कर मारने के बाद इसका वेग मान लो we one हो जाता है, इसका वेग we to हो जाता है, और यहाँ पर ध्यान रखना अब टकराने के बाद we to का वेग we one से ज़्यादा हो जाता है, we to का वेग we one से ज़्यादा हो जाता है। मतलब यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस पिंड का वेग ज़्यादा है वो जाके अपने सामने वाले पिंड के वेग को टक्कर मार दे, पिंड को टक्कर मारता है, और टक्कर मारने के बाद फिर उल्टा हो जाता है, जो टक्कर मारता है उसका वेग कम हो जाता है और जिससे जाके टकराता है वो उसका वेग ज़्यादा हो जाता है। क्लियर? अभी बहुत से एग्जाम्पल, आज हम बहुत से एग्जाम्पल उसके देखेंगे डेली लाइफ में। अभी तो संघट का क्लास दो तीन दिन तक का क्लास चलेगा, इसमें बहुत बड़ा टॉपिक है, और डेली लाइफ में इसके बहुत से एग्जाम्पल, खासकर यदि आप कैरम खेलते हो तो, या फिर गोली खेलते हो। आज तो आजकल बच्चे गोली खेलते नहीं, गोली खेलने का टाइम गया, हम लोग अपने टाइम में खेला करते थे। अभी तो 90% गेम मोबाइल बेस्ड है, है ना। तो कैरम तो खेलते हैं खैर। तो कैरम खेलते समय आपने वॉच किया होगा, या बहुत एडवांस में जाके बात करें तो हालांकि अभी आप लोग नहीं खेले होंगे, एक होता है क्या, बिलियर्ड। बिलियर्ड यदि आपने देखा होगा, फिल्मों में देखा होगा, टीवी में देखा होगा, या हो सकता है आप खेले भी होंगे। तो ये सारे एग्जाम्पल में मैं आपको कोरिलेट कराऊंगा कि किस तरह से संघट वहाँ पर, कौन सा संघट हो रहा है और कैसा कैसा कंडीशन वहाँ पर बन रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये पिंड इसको जाके टक्कर मारा, और अभी हम जो प्रत्यास्थ संघट पढ़ रहे हैं वो वन डायमेंशन है, क्योंकि ये भी दो प्रकार का होगा, वन डायमेंशन और टू डायमेंशन। अभी जो हम पढ़ रहे हैं वह एक विमी प्रत्यास्थ टक्कर है। एक विमी प्रत्यास्थ टक्कर उसको कहेंगे हम जिसमें एक पिंड जब दूसरे पिंड को जाके टक्कर मारेगा तो दोनों टकराने के बाद उसी दिशा में गति करेंगे जिस दिशा में टकराने के पूर्व वो गति कर रहे थे। तो जब उनके गति की दिशा में परिवर्तन नहीं होगा टकराने के पूर्व टकराने के पश्चात, तब हम उसको क्या कहेंगे, अप्रत्य-, सॉरी, एक विमी टक्कर कहेंगे, वन डायमेंशन कहेंगे। ओके, पिंड ए का द्रव्यमान मान लो m1 है और पिंड बी का द्रव्यमान यहाँ पर m2 है। इनके द्रव्यमान के कम और ज़्यादा होने का कोई संबंध नहीं है, किसी का कम किसी का ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, तो ये m1 m2 m1 m2 इनके द्रव्यमान है। इस तरह से ये सिचुएशन को हम देखते हैं। अब चूंकि यह प्रत्यास्थ टक्कर है इसलिए क्या होगा, सबसे पहले हम देखेंगे क्या, टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व इसका जो संवेग है, अभी मैंने आपको बताया, टक्कर के पूर्व संवेग बराबर हो जाएगा टक्कर के पश्चात संवेग। टक्कर के पूर्व का जो संवेग है वह टक्कर के पश्चात के संवेग के बराबर होगा। टक्कर के पूर्व संवेग बराबर टक्कर के पश्चात संवेग, ये दोनों आपस में बराबर होंगे, अभी आपको बताया मैंने। तो टक्कर के पूर्व का संवेग, टक्कर के पूर्व का संवेग कितना होगा, देखो पिंड ए का संवेग mass into velocity m one u one plus, और इसका दूसरे का कितना हो जाएगा एम टू you to. इसके बाद हम देखते हैं टक्कर के पश्चात संवेग, तो इसका कितना हो जाएगा m one v one plus टक्कर के बाद इसका एम टू we to. यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण ध्यान रखना बात कि जैसे मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि संघट्ट के दो प्रकार होते हैं, प्रत्यास्थ अप्रत्यास्थ। प्रत्यास्थ में संवेग और गतिज ऊर्जा दोनों नियत या संरक्षित होते हैं, क्यों किंतु अप्रत्यास्थ में संवेग नियत होता है, गतिज ऊर्जा बदल जाता है। अब यह संवेग और गतिज ऊर्जा के आधार पर तो आप उसको पढ़ते हो, ठीक है, लेकिन यदि हम फिजिकल ऑब्जर्वेशन में, फिजिकल ऑब्जर्वेशन में मतलब यदि हम सिर्फ देख के बताना चाहें, यदि हम उसको सिर्फ देख के बताना चाहें कि भाई ये टक्कर प्रत्यास्थ है कि अप्रत्यास्थ है, यदि इस प्रकार से हम उसको देख के बताना चाहें तो देख के कैसे बता सकते हैं? देख के बताने का एक तरीका यह है कि जिसको आप सामान्य रूप से ऑब्जर्व करके बता सकते हो कि टक्कर क्या हो रहा है। ध्यान से सुनना, यदि टकराने के पहले दोनों पिंड अलग-अलग, टकराने के पहले दोनों पिंड अलग-अलग रहेंगे ही, और टकराने के बाद भी दोनों पिंड अलग-अलग हो जाएं, जैसे यहां पर आप देख रहे हो ये प्रत्यास्थ टक्कर है, तो टकराने के बाद ये पिंड अलग है, ये पिंड अलग हो गया है, तब उस तरह का टक्कर प्रत्यास्थ टक्कर है। लेकिन टकराने के बाद दोनों पिंड जब आपस में चिपक जाते हैं, जैसे एक पिंड दूसरे पिंड को जाके ठोकर मारा, टक्कर किया, और टक्कर के बाद दोनों पिंड क्या हो गए, आपस में चिपक गए और ज्वाइंट होके क्या करने लगे, वो मोशन करने लगे।
इस तरह से जब ज्वाइंट होकर मोशन करने लगते हैं, एक साथ चिपक के गति करने लगते हैं, वो टू डायमेंशन मोशन का एग्जाम्पल है। तो ये बात को आप ध्यान रखना कि हम उसको भौतिक रूप से देख के, फिजिकल ऑब्जर्व करके भी बता सकते हैं कि टक्कर कैसे हो रहा है। टकराने के बाद दोनों पिंड पुनः अलग-अलग हो गए तो वो प्रत्यास्थ टक्कर है, और टकराने के बाद पिंड आपस में चिपक गए। जैसे आपने कैरम खेलते हुए देखा होगा कि जब हम कैरम खेलते हैं तो कई बार क्या होता है, गोली और स्ट्राइकर दोनों चिपक जाते हैं और एक साथ सटे सटे जाके ड्यू में घुस जाते हैं, ऐसा आपने देखा होगा। तो वो उस तरह का टक्कर क्या होगा, अप्रत्यास्थ टक्कर होगा। लेकिन जब हम गोली को मारते हैं तो गोली फिर अलग हो जाता है, स्ट्राइकर अलग हो जाता है, उस कंडीशन में जो टक्कर है वो क्या है, अब प्रत्यास्थ टक्कर है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है स्टार्टिंग से, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये हो गया टक्कर के पूर्व संवेग बराबर टक्कर के पश्चात संवेग। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे, देखें ये कई पार्ट में कंप्लीट होगा ना, संघर्ष जो है कई पार्ट में कंप्लीट होगा, इसको ध्यान में रखना। अब इसको हम आगे सॉल्व करें तो वन वन को एक तरफ और टू टू को दूसरे तरफ हम सेपरेट कर लेते हैं। यस, इसको तो M one U one minus M one V one इधर हमने कर लिया, that implies M one U one minus M one V one equal to को इधर ट्रांसफर कर दो तो हो जाएगा M two V two minus M two U two, ये हो जाएगा। That implies आगे यदि हम इसको सॉल्व करें तो दोनों में से एम वन हम कॉमन कर लेते हैं, एम वन तो हो जाएगा U one minus V one और इक्वल टू यहाँ से एम टू कॉमन कर लें तो ये हो जाएगा V two minus U two, और इसको दे देते हैं हम रिलेशन नंबर फर्स्ट। ये हमने दे दिया रिलेशन नंबर फर्स्ट। तो पहले हमने निकाला है टक्कर के पूर्व संवेग बराबर टक्कर के पश्चात संवेग, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट आया। अब हम निकालते हैं टक्कर के पूर्व गतिज ऊर्जा बराबर टक्कर के पश्चात गतिज ऊर्जा, क्योंकि टक्कर प्रत्यास्थ है तो टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूं काइनेटिक एनर्जी, टक्कर के पूर्व काइनेटिक एनर्जी इक्वल टक्कर के पश्चात इक्वल टू टक्कर के पश्चात काइनेटिक एनर्जी। तो टक्कर के पूर्व का काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा, one upon two M one U one square plus one upon two M two U two square equal to ये होगा one upon two M one V one square और प्लस ये हो जाएगा one upon two M two V two square, ये होगा। इस प्रकार से हो जाएगा इसका वैल्यू। अब आगे इसको सिंप्लीफाई करें तो दोनों पक्षों से एक बटे दो कॉमन होकर कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि दोनों साइड में वन अपॉइंट टू है तो दोनों साइड में वन अपॉइंट टू होने के कारण वो कॉमन होगा और वो कैंसिल हो जाएगा। तब हमको लेफ्ट साइड में क्या मिलेगा, M one U one square plus M two U two square equal यहाँ पर M one V one square plus M two V two square. That implies, अब यहाँ पर वन वन को एक साइड में अपन सेपरेट कर लें तो वन वन को एक साइड सेपरेट करेंगे तो ये वाला वन और ये वाला वन क्या करते हैं हम एक साथ सेपरेट कर लेते हैं। ओके, दोनों को जब एक साथ सेपरेट करेंगे और एम वन को कॉमन कर लेंगे तो क्या मिलेगा, एम वन कॉमन कर लिया तो U one square minus V one square, U one square minus V one square, और इधर एम टू को ट्रांसफर करके कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, V two square minus V one square, ऐसा हो जाएगा, sorry V two square minus ये you to common हुआ है ना, तो you to square ये होगा। अब इसको हम A square minus B square, A square minus B square से यदि हम इसको ब्रेक कर दें तो क्या मिलेगा अपने को, एम वन तो ये हो जाएगा U one minus V one और दूसरे ब्रैकेट में U one plus V one equal to यहाँ पर हो जाएगा M two V two minus U two और दूसरे ब्रैकेट में V two plus U two, ये कर लेंगे। ये हो जाएगा हमारा रिलेशन नंबर टू। अब आप पीछे से देखो, अब आप पीछे से देखो, ये जो हमारा रिलेशन नंबर फर्स्ट है M one U one minus V one equal to M two V two minus U two है, और रिलेशन नंबर सेकंड ये है। तो रिलेशन नंबर सेकंड में यदि रिलेशन नंबर फर्स्ट को भाग कर दें, ठीक है, तो रिलेशन नंबर फर्स्ट में रिलेशन नंबर सेकंड, सेकंड में फर्स्ट को डिवाइड कर दें तो क्या मिलेगा देखो, देयरफॉर अब यहां से हम उसको डिवाइड कर दें, सेकंड में फर्स्ट का भाग देने पर, तो सेकंड में फर्स्ट का भाग देंगे तो आप यहां से समझ सकते हो कि ये एम वन और ये माइनस वाला पोर्शन और ये एम टू और ये माइनस वाला पोर्शन कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर है देखो ये, ये दोनों उसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो कैंसिल आउट होने के बाद हमको जो बचेगा वो क्या बचेगा, यहाँ से u one plus V one, ये बचेगा u one plus V one और इधर बचेगा v two plus U two, v two plus U two ये बचेगा। That implies, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम you one you to को एक side, V one V two को एक साइड में कर दें तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, U one minus U two equal to मिल जाएगा we to minus we one, ऐसा मिलेगा। तो इस रिलेशन को हम क्या कह सकते हैं, देखो इस रिलेशन को हम क्या कह सकते हैं, ध्यान से समझना। ये रिलेशन कहता है कि टक्कर के पूर्व दोनों के पास आने का जो वेग है, टक्कर के पूर्व, ठीक है, टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व जो पास आने का वेग है वह टक्कर के पश्चात दूर जाने के वेग के बराबर है। क्योंकि यहाँ पर आप फिगर से देखो कि यहाँ पर टक्कर के पूर्व ये u one minus u two मतलब इनके बीच का रिलेटिव वेलोसिटी है, आपेक्षिक वेग है, मतलब उस रेट से वो पास आ रहे हैं और इस रेट से क्या हो रहा है, वो दूर जा रहा है ये। तो इसको हम कह सकते हैं, जो पहला क्वेश्चन यही बनता है, पहला क्वेश्चन यहाँ पर यही बनता है कि टक्कर के पूर्व पास आने का वेग जो होता है वह टक्कर के पश्चात एक दूसरे के दूर जाने के वेग के बराबर होता है। तो शब्दों में हम इसको यहाँ पर लिख सकते हैं, टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व का आपेक्षिक वेग कह सकते हैं, पास आने के वेग को आपेक्षिक वेग कहते हैं ना। तो टक्कर के पूर्व आपेक्षिक वेग बराबर टक्कर के पश्चात। एक क्वेश्चन यहां भी पूछा जा सकता है, टक्कर के पश्चात आपेक्षिक वेग। ये तो टक्कर के पूर्व का जो आपेक्षिक वेग होता है, टक्कर के पूर्व का, टक्कर के पूर्व आपेक्षिक वेग जो होता है वह टक्कर के पश्चात आपेक्षिक वेग के बराबर होता है। क्लियर? ये है हमारा पहला टॉपिक। तो देखो इसको एक बार, कोई प्रॉब्लम है आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इसको, आप ये वाले स्लाइड का भी स्क्रीनशॉट ले लो, नेक्स्ट स्लाइड का भी ले लो, और ये एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखो, यदि हमको टक्कर के पश्चात, टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग निकालना हो तब हम कैसे निकालेंगे, ये आगे ध्यान से समझना। अगला टॉपिक है टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग। अब हम निकालेंगे टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग, मतलब जब दोनों पिंड टकरा जाते हैं तो टकराने के बाद पिंड का ए, वेग, ए का वेग क्या हो जाता है, we one. ठीक है, तो यहाँ पर हमको निकालना है कि पिंड ए का वेग टकराने के बाद कितना हो जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो हमको we one का वैल्यू निकालना है। तो हमारे पास एक समीकरण है, ये समीकरण को ध्यान से समझना। समीकरण नंबर एक, M one U one minus V one, समीकरण एक से यहाँ पर हम लिख लेते हैं समीकरण एक से।
क्या है, M one U one minus V one और दूसरा क्या है एम टू, ठीक है, ये देखो ये M one V one U one minus V one और V two minus U two, V two minus U two, ये हमारा रिलेशन नंबर फर्स्ट है। और तथा इसके बाद हम एक समीकरण यहां से निकाले हैं, देखो इसको भी मैं पुनः लिख देता हूं। यह है हमारा समीकरण नंबर थ्री, सपोज इसको हमने रिलेशन नंबर थ्री दिया, तो U one minus U two equal to तीन से U one minus U two equal V two minus V one. ये अब हमको इन दोनों समीकरण की सहायता से we one का मान निकालना है। इन दोनों समीकरण की सहायता से हमको क्या करना है, we one का मान निकालना है, ठीक है। तो यहां से क्या करते हैं, that implies ये जो रिलेशन है यहां से हम we to का मान निकाल लेते हैं। We to, we to का मान निकाल लें, ये समीकरण नंबर एक ही नाम दे देता हूं इसको मैं, और इसको समीकरण नंबर तीन नाम दे देता हूं। तो यहां से हम क्या करें, we to का मान निकालें तो इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो हो जाएगा U one minus U two और इधर आके प्लस हो जाएगा प्लस we one, ये हो जाएगा। अब क्या करें हम, ये जो we to का वैल्यू निकला है उसको एक में पुट कर देते हैं, तो इसलिए एक से, इसलिए एक से, इसलिए मैंने यहाँ पर एक को लिखा है, एम वन एम वन और ब्रैकेट को अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, M one U one minus M one V one minus M one V one equal इधर क्या हो जाएगा एम टू अंडर ब्रैकेट, ये जो we to का मान है यहाँ से पुट करेंगे तो U one minus U two plus V one, U one minus U two plus V one और यहाँ से क्या हो जाएगा माइनस you to, ये होगा। आगे इसको हम सॉल्व करें तो that implies M one U one minus M one V one equal, यहाँ पर देखो एम टू का you one के साथ में मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा एम टू you one और minus U two minus U two दो बार ऐड होगा तो माइनस टू you to हो जाएगा, तो minus two M two U two लिखा जा सकता है और प्लस ये हो जाएगा एम टू we one, ये होगा। अब चूंकि हमको क्या करना है, we one का मान निकालना है, तो we one का मान निकालना है तो दोनों we one को, ये we one वाला पद और ये वाला we one वाला पद, ये दोनों पद को एक साथ अपन रखते हैं, तो इसको हम क्या करते हैं उसके साइड में ट्रांसफर कर देते हैं, लेकिन लिखते बाएं तरफ हैं। तो क्या अपने को वैल्यू मिलेगा, देखो ये इधर ट्रांसफर होकर प्लस हो जाएगा और दोनों में से अपन क्या करेंगे we one common कर लेंगे, तो we one common करेंगे तो बचेगा M one plus M two, ये बचेगा। इसके बाद ये पूरी क्वांटिटी को हम इधर ट्रांसफर कर देते हैं, तो यहाँ पर देखो ये क्या है एम टू, ये तो यहाँ से you one को कॉमन करेंगे अपन, यहाँ से इधर ट्रांसफर करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। इसको हम इधर ट्रांसफर किया है ना, तो इसको इधर ट्रांसफर, एक बार लिख देता हूँ मैं पूरा, ये हो जाएगा M two U one minus M two U one, ये प्लस हो जाएगा, plus two M two U two ऐसा होगा। That implies अब ये हो जाएगा V one M one plus M two equal, यहाँ से हम एम वन you one को कॉमन कर लें तो M one minus M two होगा और ब्रैकेट के बाहर हम क्या लिख देंगे, you one लिख देंगे और प्लस ये हो जाएगा two M two U two. अब यहाँ से देखो, यहाँ से हम M one plus M two को उस साइड में ट्रांसफ़र कर देते हैं। जब उसको उस साइड में ट्रांसफ़र कर देंगे तो हमको जो फाइनल इक्वेशन मिलेगा वो मिलेगा we one equal, इसके साथ इसका भाग होगा M one minus M two और अपान में आ जाएगा M one plus M two, ये अपान में आ जाएगा और इंटू you one, ये you one होगा और प्लस ये इसके अपान में आ जाएगा तो two M two U two अपान हो जाएगा M one plus M two, M one plus M two ये होगा। इस प्रकार से देखो ये जो होगा, ये जो होगा ये टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग होगा, टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग होगा। इस प्रकार से हम टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग निकाल सकते हैं। इसी प्रकार से टक्कर के पश्चात हम पिंड बी का वेग निकालेंगे। हो गया। अब देखो टक्कर के पश्चात यदि हमको पिंड बी का वेग निकालना है, टक्कर के पश्चात यदि हमको पिंड बी का वेग निकालना है तो हम क्या करेंगे, जैसे we to का मान निकालने थे वैसे ही हम we one का मान निकाल लेंगे। टक्कर के पश्चात पिंड बी का वेग, टक्कर के पश्चात पिंड बी का वेग निकालने से ये जो हम समीकरण एक से ये जो मान निकाले हैं we to का, उसके जगह में हम किसका मान निकालेंगे, v का मान, we one का मान निकालेंगे। ठीक है, तो यहां पर हम लिख लें एक से समीकरण एक से, और समीकरण एक से हम क्या कर सकते हैं, देखो we one का मान यदि हम इधर ट्रांसफर करें तो V two minus U one, V two minus U one plus U two होगा, इसलिए तीन से। अब हम क्या करें, समीकरण तीन में इस we one के मान को पुटअप कर देते हैं। तो समीकरण तीन क्या है हमारा, ये U one minus U two, sorry समीकरण एक से बोलेंगे, पहले समीकरण तीन से है, गलत लिख लिया, यह है समीकरण तीन से और यह है समीकरण नंबर एक से। समीकरण तीन से we one का मान निकालेंगे और समीकरण एक में पुट करेंगे। समीकरण एक में पुट करेंगे तो एक है हमारा M one U one minus V one, M one U one minus V one, M one U one और माइनस we one, इसका वैल्यू पुट करेंगे, सामने माइनस है तो सबका चिन्ह बदल जाएगा, तो minus V two plus U one और माइनस you to हो जाएगा। और राइट साइड में हमको क्या मिलेगा भाई, राइट साइड में मिलेगा हमको M two V two minus U two, M two V two minus U two यह मिलेगा। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इसको सरल कर लेते हैं, तो इसको सरल करके फिर we one we to का मान ज्ञात कर लेंगे। चलिए सरल करें फिर, that implies इसका अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, you one you one है, दो बार है, तो हो जाएगा two M one U one minus M one V two minus M one U two equal M two V two minus M two U two. अब चूंकि हमको क्या करना है, यहाँ से we to का मान ज्ञात करना है, तो ये वाला we to और ये वाला we to, ये दोनों को एक साथ रखते हैं जैसे अभी हमने रखा था। तो क्या करेंगे, इसको उधर ट्रांसफ़र करते हैं और we to को कॉमन करते हैं, तो M one plus M two और ब्रैकेट के बाहर हो जाएगा क्या, we to. इसको इधर ट्रांसफ़र किया है तो बाकी सबको इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये इधर आके प्लस हो जाएगा ये, तो minus M one V two minus M one V two और ये हो जाएगा plus M two minus M one V two, V two तो कर लिए हैं भाई, वन चाहिए अपने को ना, minus M one U two minus M one U two और यहाँ से है minus M two U two, तो प्लस हो जाएगा minus M two U two और उधर है plus two M one U one, ऐसा होगा। That implies आगे हम इसको सॉल्व करें तो हो जाएगा M one plus M two V two equal, इसको मैं पहले लिख लेता हूँ तो टू एम वन या किस इसी को पहले लिख लेते हैं, कोई बात नहीं है। तो you to common कर लें इसमें, तो you to common कर लेंगे तो आएगा M two minus M one, M two minus M one और ये you to और प्लस ये हो जाएगा two M one U one. अब ये जो M one plus M two है उस साइड में ट्रांसफर कर दें तो we two equal to क्या निकल जाएगा, तब हमको निकलेगा M two minus M one upon M one plus M two into U two और plus two M one U one upon M one plus M two, ये निकलेगा। इसको चाहे तो हम पहले लिख सकते हैं, ये जो पोर्शन है two M two U two बाद में है तो बाद में लिखा, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ना है। तो यहाँ पर देखो two M one two M two U two, यहाँ आया two M one U one, यहाँ पर है M one minus M two, यहाँ पर हो गया M two minus M one, ये और you to. या इसको मैं प्रॉपर आर्डर को चेंज करके लिख देता हूँ, तो we two equal ये वाले पद को पहले लिख देता हूँ, वन वाले को वन को पहले लिखना चाहिए, तो two M one U one upon M one plus M two ये होगा, और प्लस इसको बाद में लिखता हूँ तो आएगा M two minus M one upon M one plus M two और इन टू यहाँ पर क्या होगा you to. तो ये हो जाएगा इसका फाइनल इक्वेशन इस तरह से। तो V two equal to two M one U one upon M one plus M two plus M two minus M one upon M one plus M two into U two. एक विमी प्रत्यास्थ टक्कर, एक विमी प्रत्यास्थ संघट में टक्कर के पश्चात, ये आगे हम कंटिन्यू करते हैं इसको, टक्कर या संघट, संघट वर्ड यूज करें, वैसे दोनों सही है। संघट के पश्चात पिंड ए का वेग, संघट के पश्चात हमने पिंड ए का वेग निकाला था और फार्मूला था उसका V one equal M one minus M two into U one और अपान में M one plus M two, ये फार्मूला, और plus two M two U two upon M one plus M two, ये फार्मूला था टक्कर के पश्चात पिंड ए का वेग। तो टक्कर के पश्चात पिंड ए का ये वेग था। उसके बाद संघट के पश्चात ये फार्मूला आप लोग को याद हो जाना चाहिए ना, संघट के पश्चात प्रीवियस क्लास में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ये मैं दोबारा रिवाइज करा रहा हूँ आपको। संघट के पश्चात, क्योंकि इस पर हमको डिस्कस करना है, पिंड बी का वेग, संघट्ट के पश्चात पिंड बी का वेग, जिसको हम v2 कहें, तो v2 equal to होता है two m one U one upon m one plus m two और plus m two minus m one into U two upon m one plus m two. ये फार्मूला हमने देखा था। ये दो फार्मूला हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में डिराइव किया था। तो एक मिमी प्रत्यास्थ संघट्ट में संघट्ट के पश्चात पिंड ए का वेग v1 इतना होता है और संघट्ट के पश्चात पिंड बी का वेग v2 इतना होता है। ये दोनों फार्मूला को आप ध्यान से देखो और इसके बाद हम इसमें कुछ डिस्कशन करते हैं। डिस्कशन ये कि यदि पिंड बी क्या हो, स्थिर हो। जैसे मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कि यहाँ पर बी जो पिंड है और ए पिंड दोनों गतिशील हैं, मतलब एक गतिशील पिंड को पीछे से एक दूसरा गतिशील पिंड जाके ठोकर मारता है, टक्कर करता है, तब के लिए ये फार्मूला है। लेकिन अब हम इसमें पढ़ें स्पेशल केस। इसके स्पेशल केस में हम पढ़ेंगे यदि v2 equal to zero हो, यदि v2 equal to zero हो, v2 equal to zero का, sorry u2 equal to zero, v2 नहीं, u2 equal to zero मतलब पिंड बी स्थिर हो। कहने का मतलब क्या है, जैसे हम कैरम में खेलते हैं तो आपको ध्यान होगा कि हम स्थिर पिंड को स्ट्राइकर से ठोकर मारते हैं, मतलब सामने जो गोली होता है वह बोर्ड में स्थिर रहता है और हम स्ट्राइकर से उसको मारते हैं। कहने का मतलब जो बी पिंड है, जो दूसरा पिंड है, वो स्थिर अवस्था में होता है। और जब क्लास को एंड करता हूं तो ये जरूर बोलता हूं कि अगले क्लास में यहां तक तैयार करके आना। इस रिलेशन को जो स्टूडेंट समझ पाता है, क्लास एंड होने का और नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट होने का, ये रिलेशन को जो स्टूडेंट समझ पाता है उसको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, वो सब चीज़ आसानी से समझता है। ये कनेक्टिविटी बने रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, हम यहाँ पर प्रीवियस क्लास में आपको एक्सप्लेन किए थे कि ए और बी दोनों पिंड गतिशील है, लेकिन अब उसमें हम एक स्पेशल केस पढ़ रहे हैं कि यदि दूसरा पिंड जिसका वेग को हमने u2 माना था वो जीरो है, मतलब एक गतिशील पिंड एक स्थिर पिंड को जाके ठोकर मारता है, तो u2 का वैल्यू जीरो होगा। और उस कंडीशन में हम ये दोनों फार्मूला में यहाँ पर हम इस u2 को और यहाँ पर इस u2 को दोनों को जीरो कर दें, तो उस कंडीशन में तो दोनों का जो फार्मूला मिलेगा v1 का, वो क्या मिलेगा, देखो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो m1 one minus M two ये मिल जाएगा अपने को m1 minus m two into u one upon m one plus m two, ये फार्मूला मिलेगा। और दूसरा पिंड का जो वेग होगा v2, उसका फार्मूला क्या मिलेगा, ये जीरो हो गया तो two m one two m one u one upon m one plus m two, ये फार्मूला हमको मिलेगा। इस तरह से देखो कि यदि दूसरा पिंड स्थिर हो तो टक्कर के पश्चात ये दोनों पिंड का वेग होगा। ये है स्पेशल केस। स्पेशल केस से न्यूमेरिकल्स पूछे जा सकते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो स्पेशल केस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ओके, अब देखो ये दोनों स्पेशल केस के लिए हमको जो फार्मूला मिला है, इस फार्मूले पर हम विचार करें और इसके कंडीशन अपन एक एक करके समझते जाएं कि इसमें क्या क्या कंडीशन अप्लाई हो सकता है। तो इसके कंडीशन को हम एक एक करके देखते जाते हैं। ये दोनों फार्मूला आप देखो, इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसके कंडीशन बताता हूँ। पहला condition, condition number first, special case में कंडीशन, स्पेशल केस में पहला कंडीशन ये है कि यदि m1 जो है वह बहुत बड़ा हो किससे, m2 से। m1 बहुत बड़ा हो m2 से, कहने का मतलब क्या है कि जो पिंड जाके ठोकर मार रहा है उसका द्रव्यमान m1 है और उसका द्रव्यमान जिस पिंड को वो ठोकर मार रहा है, बहुत ध्यान से समझना, जिस पिंड को जाके वो ठोकर मार रहा है उसे बहुत ज्यादा है। जैसे मान लो कोई ट्रक किसी साइकिल सवार को ठोकर मार दिया, ये इलास्टिक कोलिजन ना, आप आप उसमें उल्टा सीधा नहीं समझ सोचना शुरू करें तो सर साइकिल सवार तो मर जाएगा, सर ट्रक के अंदर दब जाएगा, ये सब मत सोचो। यहाँ पर उसको इस तरह से सोचो कि एक हल्के पिंड को एक भारी पिंड ठोकर मार रहा है। साइकिल हल्का पिंड है और जो ये ट्रक है हैवी पिंड है, ये कंडीशन है। तो इस कंडीशन में यहाँ पर देखो ये कंडीशन क्या कहता है, जब m1 का मान m2 से बहुत अधिक होगा, ये जो भी मैं आपको समझा रहा हूं वह कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनो। जब m1 का मान m2 से बहुत अधिक होगा तो हम m2 को नेग्लिजिबल मान सकते हैं, माने m2 के मान को हम शून्य मान सकते हैं। यहां पर भी m1 का मान जब m2 से बहुत अधिक होगा तो इसको हम नेग्लिजिबल, दोनों को हम जीरो मान लिए, तब हमको क्या मिलेगा, m1 u1 upon m1, फिर m1 m1 के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा तो सीधा सीधा हमको मिलेगा v1 बराबर u1, तब हमको मिलेगा v1 बराबर u1। तो यहां पर हम लिख लेते हैं v1 बराबर u1। तो V1 बराबर u1 और v2 बराबर v2 बराबर क्या मिलने वाला है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर यदि हम क्या करें, इसको m2 को नेग्लिजिबल मान लें तो two m one u one upon m one, और ये जो m1 है m1 के साथ कटेगा तो टू you one बचेगा, तब हमको क्या मिलेगा टू you one. और इसका मतलब क्या हुआ, इसका सेंस क्या हो गया, ध्यान से समझना। टकराने के बाद, टकराने के बाद जो पिंड ए है, टकराने के बाद जो पिंड ए है उसका वेग तो वही रहेगा, जिस वेग से आ रहा था वही रहेगा उसका वेग। टकराने के पश्चात पिंड ए का वेग वही रहेगा जैसा उसका था। मान लो कोई ट्रक 40 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से गतिशील है तो टकराने के बाद भी वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से गतिशील रहेगा। परंतु ये जो दूसरा पिंड है जो कि स्थिर था, दूसरा पिंड जो कि स्थिर था, वो जो ठोकर मारा है उसके दुगने वेग से आगे बढ़ने लगेगा। मतलब साइकिल रेस्ट में खड़े साइकिल को या रेस्ट में खड़े किसी पिंड को यदि ट्रक जाके कोलिजन कर दे, टक्कर कर दे, तो उसका जो स्पीड है ट्रक के स्पीड का दोगुना हो जाएगा, मतलब वह 80 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से चलने लगेगा। इस तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में पूछे जाते हैं। तो जब आपको पता हो, ध्यान से सुनो कंक्लूजन, यदि कोई भारी पिंड किसी हल्के स्थिर पिंड को एक मिमी प्रत्यास्थ टक्कर करता है तो जो भारी पिंड है वह अपने पूर्व वेग से गतिशील रहेगा, लेकिन जो हल्का पिंड है जो कि रेस्ट में था वह टक्कर मारने वाले पिंड के दुगने वेग से गति प्रारंभ कर देगा, उसका वेग उसका दुगना हो जाएगा। यह है, इसीलिए मैं कल इस टॉपिक पर डिस्कशन नहीं किया, क्योंकि एक ही दिन इतनी सारी चीज़ों पर डिस्कस करने से थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए मैं स्पेशली आज उसके स्पेशल केस पर डिस्कशन कर रहा हूँ। ध्यान से समझना, क्योंकि टॉपिक को जब तक आप बहुत सूक्ष्मता से नहीं पढ़ोगे, जब तक आप बहुत सूक्ष्मता से नहीं पढ़ोगे तब तक वो कोई काम का नहीं है, फिर आपको फ्यूचर में उससे रिलेटेड आप क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे। अब देखो कंडीशन नंबर टू, जब m1 बराबर हो m2 के, m1 m2 के बराबर हो तो उस कंडीशन में क्या होगा ये हम देखते हैं। तो पीछे देखो यहां पर m1 m2 के बराबर हो तो क्या होगा, यहां पर m1 m2 के बराबर हो तो ये दोनों कट जाएंगे और ये जीरो हो जाएगा, और जीरो अपॉन जीरो मतलब पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। इस तरह से v1 का मान क्या हो जाएगा, शून्य। तो उस कंडीशन में v1 equal to zero हो जाएगा।
V one zero हो जाएगा तथा we to बराबर, तथा we to बराबर क्या हो जाएगा, देखो ये जो we to का मान है एम वन एम टू के बराबर हो गया, तो एम वन जब एम टू के बराबर होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये टू एम वन हो जाएगा, ये टू एम वन हो जाएगा, दोनों ऐड होके, क्योंकि एम टू को भी एम वन लिख सकते हैं, और उस समय two M one two M one कटेगा तो we to बराबर you one हो जाएगा, we to बराबर you one हो जाएगा ये। और इससे क्या रिजल्ट निकला, इससे क्या पता चला कि देखो यदि दो पिंड समान द्रव्यमान के हैं, यदि दो पिंड समान द्रव्यमान के हैं और एक दोनों पिंड, एक पिंड अपने समान द्रव्यमान के स्थिर पिंड को जब टक्कर मारेगा तो टक्कर मारने के बाद उसका जो वेग होगा वह जीरो हो जाएगा, मतलब जाके वहां पर वह रुक जाएगा, और जो पिंड वहां पर रुका हुआ था वह जो टक्कर मारा है उसके वेग से आगे गतिशील हो जाएगा। मतलब क्या होगा, जैसे आप कई बार ऐसा गोली खेलते हुए आपने देखा होगा कि जब हम गोली से दूसरे गोली को मारते हैं तो ये जिससे मारते हैं वो गोली उसके जगह में जाके रुक जाता है और जो गोली वहां पहले से रहता है वह इसके वेग से आगे बढ़ जाता है। मतलब दो समान द्रव्यमान के पिंडों में यदि टक्कर होता है जिसमें से दूसरा पिंड स्थिर है तो गतिशील पिंड जाके वहां रुक जाता है और वहां रुका हुआ जो पिंड है वह जो टक्कर मारा है उसके वेग से आगे बढ़ जाता है। मान लो 20 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से वो चल रहा है तो वह भी 20 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चलेगा और ये वहां जाके रुक जाएगा। ठीक है, क्लियर यहां तक? तो ये है दूसरा कंडीशन। ये कंडीशन बहुत ध्यान से समझो आप। तीसरा कंडीशन, यदि m1 बहुत छोटा हो m2 से, इसका क्या मतलब हुआ कि एक हल्का पिंड, एक जो हल्का पिंड है, कम द्रव्यमान का पिंड, वह क्या करता है, किसी भारी पिंड से जाके टकराता है। मतलब मान लो कोई ट्रक खड़ा है और उस खड़े ट्रक से कोई बाइक वाला जाके टकरा गया या कोई साइकिल वाला जाके टकरा गया, तो किसी भारी पिंड से जब कोई हल्का पिंड, या एक अच्छा एग्जांपल देता हूं, आपके हाथ में बाल है और आपने बाल को दीवार से मारा, ये ज़्यादा समझ में आएगा आपको। आपके हाथ में एक बाल है और उस बाल को आपने दीवार से मारा, तो दीवार भारी पिंड है और वह स्थिर है, और बाल क्या है, हल्का पिंड है, उससे आपने जाके उसको मारा। तो हमारा फार्मूला क्या कहता है, ये हम यहाँ से देखते हैं। देखो m1 जब m2 से बहुत छोटा हो, यहाँ पर देखो ये जो m1 है यह क्या है, m2 से बहुत छोटा है, तो m1 जब m2 से बहुत छोटा है इसको नेग्लिजिबल मान सकते हैं, इसको भी नेग्लिजिबल मानेंगे, तो m2 m2 कटेगा लेकिन यहाँ पर माइनस बच जाएगा, तो v1 equal to minus U one होगा, v1 equal to minus U one, v two equal to minus U one.
sorry V one equal to V one equal to minus U one तथा, और उसके बाद देखो आप सेकंड कंडीशन में जब एम वन क्या होगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा तो जीरो मान लेंगे इसको, एम वन को, इसको भी जीरो मान लेंगे तो जीरो पूरा जीरो हो जाएगा तो V two equal to zero हो जाएगा। उस कंडीशन में V two equal to zero होगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो पिंड जाके टक्कर मारेगा, जो पिंड जाके टक्कर मारेगा वह टकरा के अपने प्रारंभिक वेग से ही वापस आ जाएगा। वापस कैसे पता चला? क्योंकि यहां पर माइनस आया है, तो क्या हो जाएगा, वो अपने प्रारंभिक वेग से ही वापस आ जाएगा। इस प्रकार से यदि कोई पिंड, यदि कोई हल्का पिंड किसी भारी पिंड से जाके टकराता है, यदि कोई हल्का पिंड किसी भारी पिंड से जाके टकराता है तो टकराने के बाद वो उसी दिशा में वापस आ जाता है, लेकिन जो भारी पिंड है वह टकराने के बाद भी जीरो वेलोसिटी रहता है, मतलब वो स्थिर रहता है। जैसे हम किसी बॉल से दीवार पर मारें तो किसी बॉल से जब दीवार पर मारेंगे तो दीवार अपनी जगह पे होता है, मतलब उस, उसमें कोई गति नहीं होता, लेकिन बॉल अपने जिस वेग से गया था उसी वेग से वापस आ जाता है। देखिए इसको आप नोट करिए, एक विमी पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट्ट। आपको मालूम है कि प्रत्यास्थ टक्कर आप पढ़ चुके हो। एक विमी पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट्ट, one dimensional perfectly elastic collision, one dimensional perfectly inelastic collision. एक बार मैं रिपीट करता हूं प्रीवियस टॉपिक को। एक विमी प्रत्यास्थ टक्कर में आपने क्या पढ़ा? यदि टक्कर के पूर्व तथा टक्कर के पश्चात, टकराने के पहले और टकराने के बाद, दोनों कंडीशन में पिंड का संवेग तथा गतिज ऊर्जा दोनों संरक्षित हो, that means नियत हो, तब हम उस प्रकार के संघट्ट को प्रत्यास्थ संघट्ट कहते हैं। ये हमने कंप्लीट किया। अब हम उसका सेकंड पार्ट पढ़ते हैं, अप्रत्यास्थ टक्कर।
अप्रत्यास्थ टक्कर का मतलब है कि टकराने के पूर्व और टकराने के पश्चात का संवेग तो नियत होता है, लेकिन गतिज ऊर्जा बदल जाता है, परिवर्तित हो जाता है। तब इस प्रकार के संघट को हम क्या कहते हैं? अप्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। यदि टक्कर के पूर्व तथा बाद का संवेग नियत हो किंतु गतिज ऊर्जा परिवर्तित हो, उसे हम क्या कहते हैं? अप्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। इसका मैंने आपको बताया था पहचानने का तरीका। इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है कि मान लो जब दो पिंड टकराते हैं तो टकराने के पहले तो निश्चित रूप से वो अलग-अलग रहते हैं। टकराने के पहले दोनों पिंड अलग-अलग रहेंगे तभी तो टकराएंगे। लेकिन जब टकराने के बाद वो फिर अलग-अलग हो जाते हैं तो एक विमी होता है। ये पहचानने का तरीका है, परिभाषा नहीं है। आप एग्जाम में परिभाषा में ऐसा नहीं नहीं लिख देना कि सर तो बताए थे कि टकराने के बाद अलग हो जाते हैं और टकराने के बाद वो चिपक जाते हैं, ऐसा नहीं। ये तो मैं आपको बताया केवल इसकी आइडेंटिफाई करना, उसको पहचानना। तो टकराने के बाद पिंड यदि आपस में चिपक जाए तब वो क्या है, क्या किस कंडीशन का है, वो अप्रत्यास्थ टक्कर है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि कैरम खेलते समय आपने देखा होगा कि जब हम कैरम खेलते रहते हैं तो कैरम खेलते समय कभी-कभी हमारा स्ट्राइकर क्या होता है, गोली के साथ चिपक जाता है और दोनों एक साथ चिपके चिपके जाके ड्यू में घुस जाते हैं, चिपके चिपके आगे चले जाते हैं। तो यहाँ पर आप समझ लेना कि वो जो टक्कर हो रहा है वो टक्कर क्या है, अप्रत्यास्थ टक्कर है। वही आज हमको पढ़ना है, ठीक है। तो आज के क्लास में हम one dimensional perfectly inelastic collision पढ़ने वाले हैं। चलिए तो स्टार्ट करें हम आज का क्लास। सबसे पहले मैं फिगर बनाऊं उसके लिए, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण तो यहाँ पर चित्र ही है। देखो परिभाषा मैं पहले आपको बता चुका हूं। मान लो ये एक पिंड है, ये एक दूसरा पिंड है। दोनों पिंड जब टकरा जाएंगे तो टकराने के बाद इनकी स्थिति क्या बनेगी, देखो ये दोनों पिंड इस तरह से चिपक जाएंगे, ठीक है। तो इनका कंडीशन क्या है, ये पिंड इधर गतिशील है और ये इसको आके टक्कर मारा, अब दोनों पिंड एक साथ कंबाइंड होके गतिशील हो गए। तो यहाँ पर सिचुएशन क्या है ध्यान से समझना। यहाँ पर मान लो इसका द्रव्यमान m1 है, इसका द्रव्यमान m2 है, इसका अभी वेग u1 है, इसका वेग u2 है, और यहाँ पर u1 क्या है, u2 से बड़ा होगा तभी जाके पीछे से टक्कर मारेगा। ये पीछे चलने वाले पिंड का वेग आगे चलने वाले पिंड के वेग से ज़्यादा होगा तभी जाके टक्कर मारेगा। तो ये पिंड क्या होगा, इस पिंड को जाके पीछे से टक्कर मारेगा और इसके बाद ये दोनों पिंड आपस में चिपक जाएंगे। अब इनका वेग हो जाएगा v, क्योंकि दोनों अब एक साथ कंबाइंड मोशन करेंगे तो दोनों का वेलोसिटी अलग-अलग नहीं हो सकता। अब दोनों का वेलोसिटी क्या होगा, सेम होगा और दोनों एक साथ चिपक के फिर आगे मोशन करेंगे। और दोनों का कंबाइंड मास कितना हो जाएगा, m1 plus m2। इनका जो द्रव्यमान है वह m1 plus m2 हो जाएगा, क्योंकि दोनों चिपक गए।
तो <coughs> दोनों के चिपक जाने के कारण दोनों का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, M one plus M two हो जाएगा। ओके, तो ये इसका चित्र है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, चूंकि टक्कर क्या है, टक्कर अप्रत्यास्थ है, तो अप्रत्यास्थ होने के कारण संवेग तो नियत होगा, तो पहले हम संवेग की गणना कर लें और उसके बाद फिर, फिर हम गणना करेंगे किसका, गतिज ऊर्जा का गणना करेंगे, ठीक है, या गति का निकालेंगे। तो सबसे पहले हम निकाल लें संवेग। संवेग तो संवेग में हम क्या निकालेंगे, टक्कर के पूर्व या संघट के पूर्व, संघट के पूर्व संवेग बराबर संघट के बाद का संवेग या पश्चात का संवेग, मतलब एक ही है। तो संघट के पूर्व का संवेग बराबर संघट के बाद का संवेग ये निकालेंगे, क्योंकि अप्रत्यास्थ टक्कर में संवेग भी नियत होता है। तो संघट, संघट के पूर्व संवेग क्या होगा इसका, ये हो जाएगा एम वन you one पहले पिंड का और plus M two U two दूसरे पिंड का होगा, ये हो जाएगा। That equal संघट के बाद दोनों का द्रव्यमान ऐड हो गया है, तो द्रव्यमान हो जाएगा M one plus M two और इसका वेलोसिटी कितना हो जाएगा v, इस प्रकार से v इसका वेग हो जाएगा। तो ये संघट के बाद का संवेग हो जाएगा। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो आगे सॉल्व करेंगे और v का मान निकालेंगे। यहाँ से, यहाँ से हम v का मान निकालेंगे तो v का मान किस तरह से निकलेगा देखो, that implies हम v का मान निकालना चाहें तो ये m1 plus M two को बाएं तरफ पक्षांतर कर देंगे, तब हमको क्या मिल जाएगा, ये मिलेगा m1 u1 plus M two U two और बटे में आ जाएगा m1 plus M two, ये m1 plus M two को इधर ट्रांसफर कर देंगे, ये हो जाएगा, ये उसका वेग हो जाएगा टकराने के बाद। तो टकराने के बाद दोनों पिंड का जो कंबाइंड वेलोसिटी है इसके बराबर होगा। इस प्रकार से यहाँ से हम उसका कंबाइंड वेलोसिटी फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ से हम देखें, एक कंडीशन अप्लाई करें कि मान लो दूसरा पिंड स्थिर है, मतलब ये जो पिंड आप देख रहे हो, दूसरा पिंड देख रहे हो, ये पिंड ए है, ये पिंड बी है। तो पिंड बी मान लो क्या है, स्थिर है। तो पिंड बी जब स्थिर होगा तो you to का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कहने का मतलब एक रेस्ट पार्टिकल को, एक स्थिर पिंड को एक गतिशील पिंड क्या कर रहा है, जाके संघट कर रहा है, कोलिजन कर रहा है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, you to का मान जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर हम कंडीशन अप्लाई कर लें कि यदि पिंड बी, यदि पिंड बी क्या है, स्थिर है, पिंड बी स्थिर है तो उस कंडीशन में you to का मान जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से यदि हम you to के मान को जीरो कर दें तो उस कंडीशन में हमको जो फार्मूला मिलेगा वो क्या मिलेगा, तो v equal to मिलेगा एम वन you one, ये तो जीरो हो गया और अपान हो जाएगा M one plus M two. इस प्रकार से ये इसका वेलोसिटी का फार्मूला हो जाएगा।
जब दूसरा पिंड क्या हो, स्थिर हो। जब दूसरा पिंड स्थिर हो तो टकराने के बाद दोनों का कंबाइंड वेलोसिटी हो जाएगा M one U one upon M one plus M two. ये हो गया संवेग के कंडीशन पर कैलकुलेशन। अब हम यहाँ पर देखेंगे गतिज ऊर्जा के कंडीशन पर इसका कैलकुलेशन देखेंगे। क्लियर? तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? इसकी साथ लेना हो तो आप फटाफट ले लो। चलिए अब हम देखें काइनेटिक एनर्जी का कैलकुलेशन। गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी का, तो काइनेटिक एनर्जी संरक्षित नहीं होता। आपको मालूम है कि अप्रत्यास्थ टक्कर में गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं होता, तो दोनों का बारी बारी से हम काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे। सबसे पहले पिंड ए की गतिज ऊर्जा, पिंड ए की गतिज ऊर्जा। अब काइनेटिक एनर्जी को मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, काइनेटिक एनर्जी के ई। तो पिंड ए के गतिज ऊर्जा को मान लो हमने क्या कह दिया, ई वन, तो ई वन बराबर क्या हो जाएगा, one upon two M one U one square, ये हो जाएगा। ठीक है, या एक काम करो, थोड़ा शॉर्ट करते हैं अपन इसको, एक साथ निकालते हैं, मतलब टक्कर के पूर्व गतिज ऊर्जा निकाल लेते हैं सीधा। टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व काइनेटिक एनर्जी, तो टक्कर के पूर्व के काइनेटिक एनर्जी को मान लो मैं ई वन कह रहा हूं, हम कंबाइंड निकाल रहे हैं, तो वन अपॉइंट टू अलग अलग निकालने के बजाय मैं एक साथ निकाल रहा हूं। अलग अलग निकाल कर दोनों को जोड़ते हैं, इससे अच्छा हम सीधा टक्कर के पूर्व का काइनेटिक एनर्जी निकाल रहे हैं, तो हो जाएगा one upon two M one U one square और प्लस दूसरा पिंड को हमने स्थिर मान लिया है, तो स्थिर कंडीशन में ही हम काइनेटिक एनर्जी निकालते हैं। यहाँ पर देखो हमने दूसरे पिंड को स्थिर मान लिया है कि पिंड बी क्या है, स्थिर है, तो जब उसका वेग शून्य है तो उसका कोई गतिज ऊर्जा नहीं होगा, तो टक्कर के पूर्व का गतिज ऊर्जा केवल पिंड ए का होगा। ठीक है, ये हम निकाल लेते हैं यहाँ से। तो देखो हमने निकाल लिया टक्कर के पूर्व गतिज ऊर्जा इतना, इसके बाद टक्कर के पश्चात, टक्कर के पश्चात काइनेटिक एनर्जी, टक्कर के पश्चात काइनेटिक एनर्जी को हमने ई टू कह दिया, तो ई टू बराबर क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, द्रव्यमान तो ऐड हो चुका है तो M one plus M two होगा, ई टू इक्वल टू हो जाएगा one upon two M one plus M two, और वेग हो गया है वी, तो वी का स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार से टक्कर के पश्चात kinetic energy one upon two M one plus M two into V square हो जाएगा। क्लियर? अब यहाँ पर देखो चूंकि इसमें गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं होता, मतलब ई वन ई टू के बराबर नहीं हो सकता, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होता है ऊर्जा हानि। ऊर्जा हानि का मतलब क्या है कि जब पिंड ए पिंड बी से टकराता है, ध्यान से सुनना, जब पिंड ए पिंड बी से जाके टकराता है स्थिर पिंड से, और वो उसके साथ चिपक जाता है, और दोनों चिपक के जब एक साथ गति करते हैं तो उस कंडीशन में उसका वेलोसिटी कम हो जाता है, क्योंकि एक स्थिर पिंड को गतिशील पिंड अब अपने साथ लेके चल रहा है। मान लो किसी पिंड की गति 20 मीटर प्रति सेकंड है, अब स्थिर पिंड से टकराया, अब उसको भी लेके चलने लगा, तो उसका तो भार बढ़ गया, तो 20 मीटर प्रति सेकंड से उसको आगे नहीं ले जा सकेगा वो, उसका वेलोसिटी कम हो जाएगा, मतलब उसकी काइनेटिक एनर्जी में हानि होगा। तो इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट मैटर है गतिज ऊर्जा में हानि को कैलकुलेट करना, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, गतिज ऊर्जा में हानि कैलकुलेट करेंगे कि काइनेटिक एनर्जी में कितना लॉस होता है। तो यहाँ पर हम निकालेंगे गतिज ऊर्जा में हानि, ओके, क्योंकि बाद में गतिज ऊर्जा कम हो गया, तो गतिज ऊर्जा में हानि ये हमारा नेक्स्ट कैलकुलेशन है। गतिज ऊर्जा में हानि ये हमको निकालना है, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा में हानि। तो गतिज ऊर्जा में हानि को हम यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देते हैं डेल ई से, और डेल ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E one minus E two. E one minus E two क्यों होगा, क्योंकि टकराने के पहले, टकराने के पहले उसका गतिज ऊर्जा ज़्यादा था और टकराने के बाद उसका गतिज ऊर्जा कम हो गया। हानि तभी होता है जब पहले ज़्यादा हो और बाद में क्या हो, कम हो। जब पहले ज़्यादा हो बाद में कम हो तभी हानि होता है। पहले कम रहेगा बाद में ज़्यादा होगा तब तो लाभ हो जाएगा। तो चूंकि यहाँ पर हम हानि निकाल रहे हैं, चूंकि हम हानि निकाल रहे हैं तो पहले के गतिज ऊर्जा को, मतलब टक्कर के पूर्व का जो काइनेटिक एनर्जी है उसमें हम टक्कर के बाद के काइनेटिक एनर्जी को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। ओके, चलिए तो यहाँ पर इसका वैल्यू हम पुटअप करें और निकालें, तो that equal E one का वैल्यू क्या है अपने पास, ये one upon two, one upon two M one U one square minus ये क्या है one upon two M one plus M two और इंटू वी स्क्वायर। तो यहाँ पर वी का मान एक बार तो मैं लिख देता हूँ वी स्क्वायर। अब ये v के मान को हमको यहाँ से लाके पुटअप करना है, मतलब समीकरण एक में जो हमने v का मान निकाला है M one U one upon M one plus M two, इसको वहाँ पर जाके लेके उस मान को पुटअप करना है। तो क्या हो जाएगा भाई, देखो that equal one upon two M one U one square minus one upon two M one plus M two, और इसका वैल्यू हो जाएगा M one U one upon M one plus M two और इसका पूर्ण वर्ग। तो हमने क्या किया, समीकरण नंबर एक से, ये जो हमारा समीकरण नंबर एक था v equal to M one U one upon M one plus M two, उस समीकरण एक से v का मान को ले जाके वहां पर पुट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर पुट करने के बाद हमको ये वैल्यू मिला। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, ध्यान से सुनना। यहाँ पर m one plus m two का वर्ग है, m one plus m two का वहाँ पर स्क्वायर है, और ये m one plus m two इस एक m one plus m two के साथ में कटेगा, तो एक के साथ कट जाएगा तो एक बचेगा, ये वाला बचेगा। तो अगले लाइन में हम क्या, वन अपॉइंट टू को मैं कॉमन कर लेता हूँ, तो वन अपॉइंट टू मैं कॉमन कर लिया, अंदर बचेगा m one U one square minus one upon two, एक कट गया है इसमें से, तो हो जाएगा m one U one upon m one plus m two, ये बचेगा इसका स्क्वायर, हाँ m one square U one square, और नीचे में एक कट गया है, ये होगा। ओके, अब आगे हम देखें और क्या कॉमन हो रहा है। देखो अब कॉमन हो रहा है एम वन you one का स्क्वायर, दोनों में से ये कॉमन हो रहा है। अब उसको भी कॉमन कर लिया जाए, तो जब इसको हम कॉमन कर लेंगे तो आगे क्या मिलेगा, one upon two M one U one square, ये हमने कॉमन कर लिया, तो यहाँ से बचेगा वन, यहाँ से बचेगा वन, और सॉरी वन अपॉइंट टू कॉमन हो चुका है, इसको मैं दोबारा लिख लिया, ये वन अपॉइंट टू दोनों में से कॉमन हो चुका है, तो ये हो जाएगा वन, और ये कॉमन हो गया तो एम वन स्क्वायर में एम वन कॉमन हो गया, एम वन बचेगा, you one square common हो गया है upon M one plus M two, ये बचेगा। अब इसका हम क्या निकाल लेंगे, लघुत्तम। आगे हम लघुत्तम निकाल के सॉल्व कर लेंगे। यहाँ तक एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप। नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको इसको सिंप्लीफाई करूंगा। चलें आगे चलें फिर। That implies del E, del E equal to हो जाएगा one upon two M one, क्या है एम वन ही है ना, M one U one square, M one U one square और अंडर ब्रैकेट वन माइनस, एक बार इसको कॉपी कर रहा हूं मैं, one minus M one upon M one plus M two, M one upon M one upon M one plus M two, ये होगा। That equal one upon two M one U one square. अब इसका जब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना हो जाएगा, M one plus M two, ये इसका एलसीएम होगा, ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो M one plus M two और माइनस यहाँ से एम वन होगा, दैट इक्वल, अब देखो M one M one cancel out हो जाएगा, यहाँ से एम टू बचेगा, तो हो गया one upon two M one M two को मैं बाहर लिख रहा हूँ, M one M two U one का स्क्वायर और अपान हो जाएगा M one plus M two. इस प्रकार से ये क्या होगा, डेल ई मतलब ऊर्जा हानि का ये फार्मूला होता है। इस प्रकार से इस टॉपिक में यदि आपको ऊर्जा हानि पूछा जाता है तो ये आप निकालोगे, ये ऊर्जा हानि का फार्मूला है। ओके, तो ये जो हमने आज पढ़ा ये है एक विमी अप्रत्यास्थ टक्कर, एक विमी पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर, one dimensional perfectly inelastic collision. Clear? चलिए तो अब नेक्स्ट टॉपिक में हम चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा द्विविमी प्रत्यास्थ संघट। इसके पहले हमने वन डायमेंशन इलास्टिक कोलिजन पढ़ा है, इसके पहले हमने पढ़ा है वन डायमेंशन इलास्टिक कोलिजन, अब ये है two dimension elastic collision. Two dimension elastic collision में होता क्या है, देखो आपने कैरम खेलते समय ये बात गौर किया होगा कि जब हम किसी गोली को कट मारते हैं, कट मारते हैं मतलब साइड से स्ट्राइक करते हैं, तो जब हम उसको साइड से स्ट्राइक करते हैं तो आपने देखा होगा इस तरह का कंडीशन बनता है कि मान लो ये गोली है और हमने दूसरे गोली को इसको साइड से कट मारा तो ये इधर चला जाता है, ये इधर चला जाता है, दो अलग-अलग दिशा में चले जाते हैं। तो टकराने के बाद ध्यान से सुनना, टक्कर तो पूर्णतः प्रत्यास्थ है, लेकिन टकराने के बाद दोनों पिंड एक ही दिशा में न जाके टकराने के बाद अपने गति की दिशा को बदल दें, टकराने के बाद अपने गति की दिशा को बदल दें, तो इस प्रकार के टक्कर को हम क्या कहते हैं, अप्रत्यास्थ, द्विविमी अप्रत्यास्थ, सॉरी प्रत्यास्थ, द्विविमी प्रत्यास्थ संघट कहते हैं। ये कहलाता है two dimensional elastic collision. Okay, तो ये हमको यहाँ से टोटल फिगर से समझना है, ये फिगर पर बेस्ड है और बहुत ध्यान से आप फिगर को समझना, तभी आगे आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो चलिए मैं यहाँ फिगर बनाता हूँ, उसको आप समझना। ये एक पिंड है, यह एक पिंड है, ये दूसरा पिंड है। इस पिंड को जाके इसने पीछे से टक्कर मारा और उसके बाद ये पिंड इधर चला गया और ये पिंड सपोज इधर चला गया।
यहां पर देखो ये ए एक पिंड है और यहां पर बी एक दूसरा पिंड है। इस पिंड का वेग u1 है और इस पिंड का वेग मान लो u2 है, या वो स्थिर भी हो सकता है। देखो u2 पिंड को हम क्या है, स्थिर भी मान सकते हैं, u2 पिंड को हम रेस्ट कंडीशन में भी मान सकते हैं। अब ये जो ए पिंड है वो इस दिशा में चला गया और ये जो बी पिंड है वो टकराने के बाद इस दिशा में चला गया। टकराने के बाद इसका वेग मान लो v1 है और इसका वेग मान लो क्या है, v2 है ये। अब यहाँ पर देखो चित्र में टकराने के बाद मतलब ए पिंड मान लो एक्स अक्ष के साथ, ये एक्स अक्ष है, इसके साथ थीटा वन कोण बना के गया और दूसरा जो पिंड है वह इसके साथ मान लो थीटा कोण बना के गया। ये वाला एक्सिस वाई एक्सिस है। इस प्रकार से इसका टोटल जो कैलकुलेशन है वह चित्र पर आधारित है। मैं एक बात आपको बार बार physics के क्लास में बोलता हूँ, यदि आप इस तरह से जो चित्र बनते हैं किसी भी टॉपिक पर, वो चित्र पर यदि आप प्रॉपर कमांड कर लेते हैं तो फिर आपका आगे का काम आसान हो जाता है, क्योंकि टोटल कैलकुलेशन physics का वो चित्र पर ही आधारित होता है। क्लियर? तो इस तरह से आप चित्र समझ गए होंगे। तो टू डायमेंशन कोलिजन है, यहाँ पर दोनों में टक्कर हुआ, इस पोजीशन में दोनों में टक्कर हुआ और दोनों में टक्कर के बाद एक पार्टिकल इधर चला गया, दूसरा पार्टिकल इधर चला गया, मतलब दोनों की दिशा अलग अलग हो गई, इसलिए यह क्या है, टू डायमेंशन कोलिजन है, द्विआयामी टक्कर है। ठीक है, अब हम यहाँ पर देखते हैं इसके घटक। तो घटक देखो यहाँ पर ये v1 है, तो v1 का एक घटक ये होगा, एक घटक वो होगा, तो थीटा वन के पास वाला है तो ये हो जाएगा v1 cos theta one. मैं आपको बताया हूँ कि थीटा का पास वाला जो होता है वह कास घटक होता है, तो वो कास थीटा हो जाएगा। उसी तरह से ये वाला जो घटक होगा दूर है, इसलिए हो जाएगा v1 sine theta one, ये एक घटक इधर होगा और इसका एक घटक इस डायरेक्शन में होगा। इसी प्रकार से v2 का निकालें तो ये हो जाएगा v2 cos theta two, v2 cos theta two इस डायरेक्शन में, और ये इसका दूर का घटक है तो ये हो जाएगा v2 sine theta two, तो v2 sine theta two हो जाएगा। ये है इसका कंपोनेंट। अब चूंकि यहाँ पर देखो दो एक्सिस में काम हो रहा है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, इसका वेग एक्स एक्सिस में भी और वाई एक्सिस में भी हो रहा है, तो यहाँ पर हम दोनों एक्सिस के लिए बारी बारी कैलकुलेशन करेंगे। इसका कैलकुलेशन का दो तरीका है, या तो पहले आप एक्स एक्सिस के लिए निकालो और वाई एक्सिस के लिए, या तो पहले क्या निकालो, पहले पिंड के लिए दूसरे पिंड के लिए, लेकिन एक्सिस के साथ निकालना ज़्यादा आसान होता है। इसलिए हम इस कैलकुलेशन को दो पार्ट में करेंगे, पहले एक्स एक्सिस के लिए फिर वाई एक्सिस के लिए। और ध्यान रखना कि दोनों कंडीशन में दोनों कंडीशन में इसमें संवेग भी संरक्षित होगा और गतिज ऊर्जा भी संरक्षित होगा। क्यों संरक्षित होगा? क्योंकि मालूम है कि यह टक्कर क्या है, प्रत्यास्थ टक्कर है। ठीक है, तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं एक्स एक्सिस के लिए। तो हमने लिख लिया यहाँ पर सपोज सबसे पहले फॉर एक्स एक्सिस, ये जो हमारा कैलकुलेशन है एक्स एक्सिस के लिए, और सबसे पहले हम निकाल रहे हैं संवेग। एक्स एक्सिस के लिए संवेग पर कैलकुलेशन पहले कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा देखो, एक्स एक्सिस पर टकराने के पूर्व संवेग मतलब m1 u1 और बाद का संवेग हो जाएगा m2 u2, ये होगा। ये है टकराने के पूर्व का संवेग। अब उसको शब्दों में नहीं लिख रहा हूँ, बहुत बार हम लोगों ने लिख लिया, अब आपको समझ में आ गया है कि हमको क्या लिखना है। तो ये टक्कर के पूर्व का संवेग है m1 u1 plus m2 u2। अब टक्कर के बाद का संवेग क्या होगा एक्स एक्सिस के लिए ना, तो ये हमारा एक्स एक्सिस है और इसका वेग हो गया है v1 cos theta one. पहले पिंड का वेग हो चुका है v1 cos theta one, तो क्या हो जाएगा इसका formula m1 v1 cos theta one. Mass तो वही रहेगा, द्रव्यमान का कोई घटक होगा नहीं, और उसके बाद m2 दूसरे पिंड का वेग का घटक v2 cos theta two हो गया है, तो हो जाएगा plus m2 into v two cos theta two, ये हो जाएगा एक्स एक्सिस के लिए। अब एक्स एक्सिस के लिए हम गतिज ऊर्जा की गणना करें। गतिज ऊर्जा, यदि हम एक्स एक्सिस के लिए गतिज ऊर्जा की गणना करें तो एक्स एक्सिस के लिए गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा देखो, one upon two m one u one square plus one upon two m two u two square. यदि आपको किसी कंडीशन में ये लगाना है कि दूसरा पिंड स्थिर है तब हम ये वाले पार्ट को जीरो जीरो कर सकते हैं, लेकिन आपको कंप्लीट फुल कंडीशन में पढ़ना चाहिए। कंडीशनल को तो बाद में अपन अप्लाई कर सकते हैं, रेस्ट है तो जीरो कर देंगे। और इसके बाद देखो इसका गतिज ऊर्जा कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, मास तो एम वन है लेकिन वेग है v one square cos square theta one ये होगा, और प्लस ये हो जाएगा one upon two m two v two square cos square theta two ये होगा। तो ये संवेग है, ये गतिज ऊर्जा है। ठीक है, किसके लिए, एक्स एक्सिस के लिए। हमने पहले निकाला एक्स एक्सिस के लिए संवेग और उसकी गतिज ऊर्जा, फिर हम निकालेंगे वाई एक्सिस के लिए। ठीक है, तो यहां पर देखो पूरा चीज क्या है, यहां पर पूरा चीज क्या है, चित्र पर आधारित है।
ठीक है, चलिए इतना आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम चलते हैं कहां पर, वाई एक्सिस के लिए। For Y axis, Y axis के लिए सबसे पहले हम निकाल लेंगे क्या, संवेग। वाई एक्सिस के लिए संवेग, तो वाई एक्सिस के लिए संवेग निकालेंगे तो क्या होगा, ध्यान देना। अब वाई एक्सिस में इधर ध्यान दो, ये वाई एक्सिस की बात हो रही है और संवेग निकालना है पहले पिंड का। तो टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व दोनों का संवेग क्या होगा, टक्कर के पूर्व इसका संवेग एम वन you one होगा और दूसरे का संवेग क्या हो जाएगा, एम टू you to, और इक्वल संवेग क्या होगा वाई एक्सिस में टक्कर के पश्चात का। कोई बता सकता है टक्कर के पश्चात वाई एक्सिस का संवेग क्या होगा, क्या होगा टक्कर के पूर्व का संवेग? टक्कर के पूर्व का संवेग जीरो होगा, जीरो होगा, जीरो। टक्कर के पूर्व का संवेग जीरो होगा। क्यों? क्योंकि टक्कर के पूर्व वह वाई एक्सिस में गति कर ही नहीं रहा है, तो टक्कर के पूर्व का संवेग क्या होगा, जीरो होगा, और टक्कर के बाद का संवेग क्या हो जाएगा, M one sine V one sine theta one, M one V one sine theta one plus M two V two sine theta two. ये महत्वपूर्ण बात है कि संवेग जीरो होगा टक्कर के पूर्व। टक्कर के पूर्व संवेग के जीरो होने का कारण समझ में आया आपको? क्योंकि यहां पर आप चित्र में देखो कि टकराने से पहले, टकराने से पहले इनका वाई अक्ष में, वाई एक्सिस में कोई गति नहीं है, लेकिन जब टकरा जाते हैं तो वाई एक्सिस में इसका गति V one sine theta one और V two sine theta two हो जाता है। इसलिए क्या है, टक्कर के पूर्व संवेग जीरो होगा और टक्कर के पश्चात संवेग इतना होगा, ये ध्यान में रखोगे। और इसके बाद निकाल लें हम गतिज ऊर्जा, इसके बाद निकालेंगे हम गतिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा के साथ भी यही होगा, टक्कर के पूर्व का जो गतिज ऊर्जा है वह जीरो है और टक्कर के बाद का गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा, one upon two M one V one square sine square theta one plus one upon two M two V two square sine square theta two, ये होगा। तो टक्कर के पूर्व का संवेग टक्कर के पश्चात के संवेग यहाँ पर बराबर होगा। टक्कर के पूर्व संवेग जीरो होगा और टक्कर के बाद का संवेग इतना होगा। और यहाँ पर भी देखो टक्कर के पूर्व का गतिज ऊर्जा ये होगा और टक्कर के बाद का गतिज ऊर्जा इतना होगा। तो ये है टू डायमेंशन इलास्टिक कोलिजन। इस प्रकार से कोलिजन यहाँ पर कंप्लीट हो गया। ये कोलिजन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसी भी हालत में इसमें से क्वेश्चन आना है आपका।
किसी भी हालत में, मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोलिजन से क्वेश्चन ना आए। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है। अब स्कूल एग्जाम में तो आप लोगों के टीचर पर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन देंगे कि नहीं देंगे, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि कोई भी टीचर इसको स्किप नहीं कर सकता, और करते हैं तो बहुत गलत है। बाकी कॉम्पिटिटिव में तो फिक्स है, कॉम्पिटिटिव में तो इसमें से क्वेश्चन आता ही है। चलिए अब इस चैप्टर का एक लास्ट टॉपिक है, लास्ट टॉपिक इस टॉपिक है ना, इसके बाद अपने को पढ़ना है क्या, शक्ति, पावर। तो ये है प्रत्यावस्थान गुणांक। प्रत्यावस्थान गुणांक होता क्या है, देखो प्रत्यावस्थान गुणांक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा सा है बट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि प्रत्यावस्थान गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बोलते हैं इसको इंग्लिश में। ये क्या होता है, तो वास्तव में यह एक नियतांक है जो कि E बराबर होता है और E बराबर V two minus V one upon U one minus U two होता है ये। या कभी-कभी हम इसको माइनस को कॉमन कर लेते हैं तो minus V one minus V two upon U one minus U two बोलते। मतलब इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा कि टक्कर के पूर्व का आपे-, टक्कर के पश्चात जो आपेक्षिक वेग होता है, टक्कर के पश्चात का जो आपेक्षिक वेग है और टक्कर के पूर्व का जो आपेक्षिक वेग है, इन दोनों के अनुपात को, इन दोनों के अनुपात को हम क्या कहते हैं, प्रत्यावस्थान गुणांक कहते हैं। ठीक है, इन दोनों के अनुपात को हम प्रत्यावस्थान गुणांक कहते हैं। क्लियर? तो यह कहलाता है प्रत्यावस्थान गुणांक, दोनों का अनुपात, ये इसकी परिभाषा है। टक्कर के बाद और टक्कर के पहले आपेक्षिक वेग का जो अनुपात है उसे प्रत्यावस्थान गुणांक कहते हैं और इसको हम x से प्रदर्शित करते हैं। प्रत्यावस्थान गुणांक। यहां पर एक बात आप ध्यान रख सकते हो, देखो कि जब हम पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर पढ़ रहे थे तो आपको याद होगा वहां पर u1 one minus U two equal to क्या था, v2 two minus V one, पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए। जब पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर था तो ये हमने पढ़ा था, आप याद करो पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर में पहला समीकरण यही निकला था। तो यहां पर हम नोट लिख सकते हैं क्या, आप ध्यान देना कि पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए, पूर्णतः प्रत्यास्थ संघट के लिए, पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए ये जो प्रत्यावस्थान गुणांक का मान है, प्रत्यावस्थान गुणांक का मान कितना होता है? वन होता है। पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए प्रत्यावस्थान गुणांक का मान वन होता है, ठीक है, क्योंकि दोनों आपस में बराबर होते हैं। अब देखो पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर के लिए, लेकिन आदर्श रूप से कोई भी टक्कर पूर्णतः प्रत्यास्थ अप्रत्यास्थ नहीं होता। पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट के लिए, पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट के लिए ई का मान कितना होना चाहिए बताइए? ई बराबर कितना होगा? पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट के लिए, पूर्णतः प्रत्यास्थ संघट के लिए ई बराबर एक होता है और पूर्णतः अप्रत्यास्थ संघट के लिए ई का मान कितना हो सकता है? ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितना होगा बताइए? वेरी गुड, कितना होता है? जीरो। इसका वैल्यू कितना होता है? जीरो। क्यों जीरो होता है? क्योंकि आपको मालूम है कि जब टक्कर पूर्णतः अप्रत्यास्थ होता है तो अप्रत्यास्थ टक्कर में दोनों पिंड आपस में चिपक जाते हैं, तो दोनों पिंड में के आपस में चिपकने के कारण इन दोनों का वेग बराबर हो जाता है। We to जो है we one के बराबर हो जाता है और जब we to we one के बराबर होगा तो ये जीरो हो जाएगा और जीरो अपान कुछ भी हम डिवाइड करेंगे तो जीरो मिलेगा। मतलब टक्कर जब पूर्णतः प्रत्यास्थ होता है तो we one we to के बराबर हो जाता है। इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं कि पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर के लिए उसका मान शून्य होता है। और आंशिक रूप से, यदि आंशिक रूप से आंशिक रूप से अप्रत्यास्थ, आंशिक रूप से अप्रत्यास्थ संघट के लिए आप बताओ इसका, इसका मान कितना होगा, इसका कितना होना चाहिए? आंशिक रूप से, आंशिक रूप से मतलब न तो वह पूर्णतः प्रत्यास्थ है न पूर्णतः अप्रत्यास्थ है, तो आंशिक रूप से प्रत्यास्थ टक्कर के लिए ई का मान कितना होना चाहिए?
Nikhil Prajapati, okay very good. Zero से एक के बीच ई का मान होता है जीरो से एक के बीच, इस प्रकार से इसका मान जीरो से एक के बीच होता है, ध्यान रखना। बिटवीन जीरो एंड एक वन, माने वन से कम नहीं हो सकता और एक से ज्यादा नहीं हो सकता। ओके वेरी गुड। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान में रखना। ये है प्रत्यावस्थान गुणांक के बारे में कुछ स्पेशल नोट्स। ये इस पर न्यूमेरिकल्स पूछा जाता है, ये वाले फार्मूला को आप याद रखना, ये फार्मूला का आप याद रखना, इस पर न्यूमेरिकल्स पूछा जाता है। ओके, अब हमको इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ना है और वह क्या है, शक्ति, पावर। कार्य, ऊर्जा और शक्ति हमारे चैप्टर का नाम है। और अब हम लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे शक्ति, इंग्लिश में बोलते हैं इसको पावर। तो देखें भाई पावर क्या है। पावर बहुत छोटा सा टॉपिक है, इस चैप्टर में सबसे छोटा टॉपिक यही है। शक्ति को हम P से प्रदर्शित करते हैं, P for power, और इक्वल टू होता है W upon T। ये आप बहुत लोअर क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, मतलब the rate of doing work, time के सापेक्ष जो हम कार्य करते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। और इसको यदि कैलकुलस के लैंग्वेज में हम लिखें तो इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। कैलकुलस में मतलब डिफ्रेंशिएट करके, तो P equal to क्या लिख सकते हैं, dW upon D T। मतलब जब हम टाइम के रेस्पेक्ट में इसका अवकलन करते हैं तब भी हमको कार्य मिलता है। और इसका यूनिट क्या होता है, वाट। आपको मालूम है इसका यूनिट होता है वाट, ठीक है, वाट इसका यूनिट होता है। ओके, अब इस फार्मूला को थोड़ा सा यदि हम चेंज करें, यदि इस फार्मूला को हम थोड़ा सा चेंज करें तो दूसरे रूप में और भी बदला जा सकता है। किस रूप में, देखो इस फार्मूला को मैं यहाँ पर चेंज करके आपको दूसरे फॉर्म में भी इसको मैं बता रहा हूँ। पहले एक रिलेशन बता दूं मैं। रिलेशन ये है कि 746 वाट, 746 वाट इक्वल टू होता है वन हार्स पावर, एक अश्व शक्ति। हार्स पावर उसका बड़ा यूनिट है और वैज्ञानिकों ने कैलकुलेट किया कि 746 वाट जो होता है वह वन हार्स पावर के इक्वल होता है।
ये वन एच पी के। वैसे इलेक्ट्रिक पावर वगैरह आप लोग बारहवीं क्लास में और डिटेल में पढ़ोगे, यहाँ पर हम मैकेनिकल पावर के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन जब इलेक्ट्रिकल पावर पढ़ेंगे बारहवीं क्लास में तो वहाँ पर बहुत डिटेल में इसको पढ़ा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं कुछ इस फार्मूला को चेंज कर रहा हूँ, ध्यान देना। यहाँ पर P equal to D W upon D T है, तो D by D T equal to कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणित विस्थापन। तो इसको मैंने कह दिया F इंटू डी, ये कह दिया, या F इंटू एस कह दिया, ऐसा भी कह सकते हैं। हम विस्थापन को S से भी प्रदर्शित करते हैं ये। अब आगे मैं इसको सॉल्व करूं तो P equal to force constant है उसको बाहर कर दिया तो ये हो जाएगा डी एस बटे डी टी, दैट इम्प्लाइज यहाँ पर देखो P इक्वल टू एफ। अब क्या आप बता सकते हो कि डी एस बटे डी टी क्या होगा, डी एस बटे डी टी क्या होगा, कौन बताएगा? एस यहाँ विस्थापन है तो डी एस बटे डी टी क्या होगा, एनीवन कोई भी बताइए। डी एस बटे डी टी वेग होता है। जब हम विस्थापन को समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो वह वेग होता है भाई, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, एक वेग हो जाएगा। तो P बराबर F इंटू वी भी मिलेगा, P बराबर F इंटू वी भी मिलेगा। ये फार्मूला भी याद रखना, क्यों कई रूप में इसको यूज़ किया जाता है। तो यदि आपको बल और वेग पता हो तो इस रूप में भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। डी एस बटे डी टी तो वेग वेग होगा ना, माने आप पहले के टॉपिक भूलते जा रहे हो। तो पावर W अपॉन टी भी निकाल सकते हैं और पावर हम F इंटू वी भी निकाल सकते हैं। मतलब किसी पिंड पर लगाए गए बल और उस पिंड का वेग का जो गुणनफल है वह भी पावर के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये हमारा आज ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। Okay, thank you, thank you so much.